Chapter 28 the dice पासा। अध्याय शुरू करने से पहले आपको ये बता दें कि इस अध्याय में सभी प्रश्न जैसा कि आप जानते हैं डाइस पर आधारित हैं और इसके लिए आपको चित्रों में काफी जानकारी दी गई है, जिसे समझने के लिए आपको अपने मित्र की मदद अवश्य लेनी होगी। पासा, डाइस। ऐसी त्रिआयामी थ्री डायमेंशनल वस्तु जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों बराबर होती हैं, ऐसे वस्तु को पासा कहते हैं। इसे दूसरे शब्दों में हम घन का छोटा रूप भी कह सकते हैं, जैसे लूडो का पासा। इस प्रकार की परीक्षा में एक या एक ही पासा को अलग अलग फलकों यानी सरफेस की ओर से प्रदर्शित करते हुए एक से अधिक प्रारूपों में दर्शाया गया होता है। प्रत्येक पासे में साधारणतया एक से छह तक के अंकों में से तीन अलग अलग अंक या अंकित बिंदु या तीन अलग अलग आकृतियाँ या तीन अलग अलग रंगों के नाम निरूपित किए गए होते हैं। दिए गए पासा के प्रारूपों का ध्यानपूर्वक अवलोकन करते हुए प्रतियोगियों से इस बात की अपेक्षा की जाती है कि वे ये ज्ञात करें कि पासा में अंकित या ऐसे जो अंकित नहीं है, अंक या आकृति या रंग के विपरीत फलक पर कौन सा अंक, आकृति या रंग होगा। अब आए अंक, आकृति एवं रंगों के साथ पासा की आकृतियों पर एक नजर डालें। यहाँ पर तीन चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र में दो, चार, छह, दूसरे चित्र में स्वास्तिक का निशान, एक सितारे का निशान और एक तीर का निशान है और तीसरे चित्र में हरा, लाल और पीला। डाइस की सरफेस पे लिखे गए हैं। डाइस एक में टॉप सरफेस पर फोर, फ्रंट सरफेस पे टू, राइट सरफेस पे सिक्स। सेकंड डाइस में टॉप सरफेस पर स्टार, फ्रंट सरफेस पर स्वास्तिक, राइट सरफेस पर एरो। डाइस तीन में टॉप सरफेस पे रेड, फ्रंट सरफेस में ग्रीन और राइट सरफेस पे येलो लिखा गया है। अब आएँ उन विशेष तथ्यों पर एक नजर डालें जो कि पासा यानी डाइस के अध्ययन और परीक्षा में इनसे संबंधित प्रश्नों को हल करने के लिए नितांत आवश्यक हैं। ए, आकृति के आधार पर पासा की विशेषताएँ। Special feature of a dice on the basis of shape. चित्र चार, चित्र पाँच, चित्र छह, चित्र सात और चित्र आठ में। In dice one, in top surface one, bottom surface six, left surface three, in right surface four, in front surface five, in back surface two.
In dice 2, in top surface black star, in bottom surface swastik, in left surface triangle, in right surface arrow, in front surface plus, in back surface circle. In dice 3, in top surface 1, in front surface 2, in right surface 4. In dice 4, in top surface red, in front surface green, in right surface yellow. In dice 5, in top surface symbol, in front surface 6 dots, in right surface 3 dots. एक पासा में सदैव होते हैं एक किसी भी पासा में कुल छह फलक होते हैं जिनमें से किसी ओर से भी देखने पर केवल तीन ही फलक नजर आते हैं इसलिए कि कोई भी पासा एक त्रिआयामी वस्तु होती है। दो साधारणतया पासा की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई समान होती है, लेकिन कुछ विशेष पासा में इनकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई असमान भी होती है। तीन किसी भी पासा में उसके प्रत्येक फलक का चार निकटवर्ती एडजेसेंट एवं एक विपरीत फलक होता है। चार पासा से संबंधित प्रश्नों में पासा के फलकों पर क्रमशः एक से छह तक के अंक या अंकित बिंदु या आकृति या अलग अलग रंग निरूपित किए गए होते हैं। पाँच किसी भी पासा में प्रत्येक फलक पर स्थित अंक या अंकित बिंदु या आकृति या रंग का चार निकटवर्ती तथा एक विपरीत अंक या अंकित बिंदु या आकृति या रंग होता है। छह साधारणतया पासा के फलकों पर एक से छह तक के अंक निरूपित किए गए होते हैं, जैसे लूडो का पासा। बी गणितीय गणनाओं के आधार पर पासा का वर्गीकरण। Classification of dice on the basis of mathematical calculation. गणितीय गणनाओं के आधार पर पासा का अध्ययन एवं इनसे संबंधित प्रश्नों को शीघ्रता एवं सटीकता के साथ हल करने के लिए हम पासा को दो वर्गों में विभक्त कर सकते हैं, अर्थात दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि गणितीय गणनाओं के आधार पर पासा के दो प्रकार होते हैं। एक मानक पासा स्टैंडर्ड डाइस, दो सामान्य पासा जनरल डाइस। एक मानक पासा स्टैंडर्ड डाइस ऐसा पासा जिसके कोई भी दो निकटवर्ती एडजेसेंट फलकों पर अंकित अंकों का योग सात नहीं होता है, ऐसे पासा को मानक पासा कहते हैं। ऐसे पासा के दो विपरीत फलकों पर अंकित अंकों का योग हमेशा ही सात होता है, जैसे लूडो का पासा। पृष्ठ 540। यहाँ बताए गए पासा के दो निकटवर्ती फलकों पर अंकित अंक चार प्लस दो यानी कि छह है, सात नहीं, फोर प्लस सिक्स टेन सेवन नहीं और six plus two eight seven नहीं हमें प्राप्त हो रहे हैं। अतः हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि दिया गया पासा एक मानक पासा का प्रारूप है।
इस प्रकार से हम प्रदर्शित फलकों पर अंकित अंकों के विपरीत फलक पर अंकित अंकों को आसानी से ज्ञात कर सकते हैं, जैसे ब्लैक स्टार अंक चार के विपरीत फलक पर स्थित अंक तीन, क्योंकि four plus three equals to seven. अंक दो के विपरीत फलक पर स्थित अंक है पाँच, दो प्लस पाँच सात। अंक छह के विपरीत फलक पर स्थित अंक एक, छह प्लस एक सात। दो, सामान्य पासा जनरल डाइस, ऐसा पासा जिसके कोई भी दो निकटवर्ती एडजेसेंट फलकों पर अंकित अंकों का योग सात होता हो तो ऐसे पासा को सामान्य पासा कहते हैं। ऐसे पासा के केवल एक प्रारूप के आधार पर इसके किसी भी फलक पर अंकित अंक के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा, इस बात की निश्चितता व्यक्त नहीं की जा सकती। यहाँ दर्शाए गए पासा के दो निकटवर्ती फलक पर अंकित अंकों फाइव प्लस टू सेवन का योग हमें सात मिल रहा है। अर्थात हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि दिया गया पासा एक सामान्य पासा का प्रारूप है। इस पासा में अंकित अंकों के विपरीत फलकों पर अंकित अंकों की संभावनाएँ हैं। अंक पाँच के विपरीत फलक पर चार, छह या एक, अंक दो के विपरीत फलक पर चार, छह या एक, अंक तीन के विपरीत फलक पर चार, छह या एक। सी, मानक पासा एवं सामान्य पासा का समूह निर्धारण, identification of a standard dice and general dice in a group. साधारणतया प्रतियोगी इस बात से बिल्कुल ही अनभिज्ञ होते हैं कि दिए गए पासे के समूह में केवल एक ही पासा को अलग अलग फलकों की ओर से प्रदर्शित किया गया है या समूह में एक से अधिक पासों को दर्शाया गया है, जबकि वास्तविकता ये है कि किसी भी पासा के समूह में एक से अधिक पासाओं को नहीं, बल्कि केवल एक ही पासा को अलग अलग फलकों की ओर से प्रदर्शित करते हुए एक से अधिक प्रारूपों में दर्शाया जाता है। इसके साथ ही साथ पासा से संबंधित किसी भी प्रश्न को शीघ्रता एवं सटीकता के साथ हल करने के लिए ये एक महत्वपूर्ण कारक यानी फैक्टर है कि दिया गया पासा का समूह मानक पासा का या सामान्य पासा का समूह है, इस तथ्य को सही तौर पर निर्धारित कर सकें। अतः अब आए दिए गए पासा के समूह में से मानक पासा स्टैंडर्ड डाइस एवं सामान्य पासा जनरल डाइस के प्रारूप के निर्धारण पर एक नजर डालें। एक, मानक पासा के प्रारूप का समूह, format of the group of standard dice. मानक पासा स्टैंडर्ड डाइस ऐसे पासों का समूह जिसमें एक ही पासे के एक से अधिक प्रारूप दर्शाए गए होते हैं कि कोई भी प्रारूप के दो निकटवर्ती एडजेसेंट फलकों पर अंकित अंकों का योग सात नहीं हो तो ऐसे समूह को मानक पासा का समूह कहते हैं। ऐसे पासा के दो विपरीत फलकों पर अंकित अंकों का योग हमेशा ही सात होता है। जैसे पासा प्रारूप एक, सिक्स प्लस टू एट सेवन नहीं, six plus three nine seven नहीं, three plus two five seven नहीं। विपरीत फलकों पर अंकित अंकों की स्थिति six one, six plus one seven, three plus four seven, two plus five seven.
पासा प्रारूप दो, six plus four ten, seven नहीं, six plus two eight, seven नहीं, two plus four six, seven नहीं। और विपरीत फलकों पर अंकित अंकों की स्थिति six plus one seven, two plus five seven, four plus three seven. पासा प्रारूप तीन, five plus four nine, seven नहीं, five plus six eleven, seven नहीं, six plus four ten, seven नहीं। विपरीत फलकों पर अंकित अंकों की स्थिति five plus two seven, six plus one seven, four plus three seven. पासा प्रारूप चार, one plus two three, seven नहीं, one plus four five, seven नहीं, two plus four six, seven नहीं। विपरीत फलकों पर अंकित अंकों की स्थिति one plus six seven, four plus three seven, two plus five seven. इन गणनाओं से बिल्कुल स्पष्ट है कि दिया गया पासे का समूह निश्चित रूप से मानक पासा का प्रारूप है। दो, सामान्य पासा के प्रारूप का समूह, format of the group of general dice. सामान्य पासा, जनरल डाइस, ऐसे पासों का समूह जिसमें एक ही पासा को एक से अधिक प्रारूपों में दर्शाया गया होता है। इन प्रारूपों में से यदि कोई भी एक या एक से अधिक प्रारूपों के कोई भी दो निकटवर्ती एडजेसेंट फलकों पर अंकित अंकों का योग सात हो जाए तो ऐसे प्रारूप को सामान्य पासा, जनरल डाइस का प्रारूप कहते हैं। केवल एक प्रारूप के आधार पर ऐसे पासा के किसी भी फलक पर अंकित अंक के विपरीत फलक पर अंकित अंक की निश्चितता व्यक्त नहीं की जा सकती, लेकिन एक से अधिक प्रारूपों का अवलोकन करते हुए विभिन्न नियमों के आधार पर किसी भी फलक पर अंकित अंक के विपरीत फलक पर अंकित अंक की निश्चितता व्यक्त की जा सकती है। जैसे पासा प्रारूप एक, two plus one three, two plus five seven, five plus one six. पासा प्रारूप दो, one plus five six, one plus six seven, five plus six eleven. पृष्ठ पाँच सौ इकतालीस। पासा प्रारूप तीन, four plus five nine, four plus six ten, six plus five eleven. पासा प्रारूप चार, two plus four six, four plus three seven, two plus three five. यहाँ हम देख रहे हैं पासा प्रारूप थ्री के कोई भी दो निकटवर्ती फलकों पर अंकित अंकों का योग सात नहीं है, लेकिन इस स्थिति में हमें ये कदापि नहीं मानना चाहिए कि पासा प्रारूप तीन एक मानक पासा है और शेष प्रारूप सामान्य पासा के हैं, इसलिए कि दिए गए प्रारूप में चार पासाओं को नहीं बल्कि केवल एक ही पासा को अलग-अलग फलकों की ओर से प्रदर्शित किया गया है। और इस स्थिति में यदि दिए गए प्रारूप के अंतर्गत एक भी पासा के प्रारूप को दो निकटवर्ती फलकों पर अंकित अंकों का योग यदि सात मिलता है तो ये पूरा समूह ही सामान्य पासा का समूह माना जाएगा। अतः इन तथ्यों के आधार पर हम निश्चित रूप से ये कह सकते हैं कि दिया गया पासा का प्रारूप एक सामान्य पासा का प्रारूप है।
नोट, आपको पुनः इस बात से अवगत कराया जाता है कि इन दोनों ही पासा के समूह में अलग अलग चार चार पासाओं को नहीं, बल्कि मानक पासा एवं सामान्य पासा के केवल एक ही पासा को अलग अलग फलकों की ओर से चार चार प्रारूपों में दर्शाया गया है। साधारणतया पासा के केवल एक प्रारूप के आधार पर किसी भी पासा को मानक पासा या सामान्य पासा के रूप में वर्गीकृत नहीं किया जा सकता है। डी, पासा से संबंधित प्रश्नों को हल करने के लिए विशिष्ट एवं अनूठे नियम ultra unique rule for solving the problem related to dice. साधारणतया पासा से संबंधित किसी भी प्रश्न को दिए गए प्रश्न की प्रकृति के अनुसार हम इन चार नियमों में से किसी एक नियम या एक से अधिक नियमों की सहायता से शीघ्रता एवं सटीकता के साथ आसानी से हल कर सकते हैं। एक, मानकता का नियम, रूल ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन। दो, निकटवर्ती अंकों, आकृतियों, रंगों का नियम, रूल ऑफ एडजेसेंट डिजिट्स और फिगर्स और कलर्स। तीन, दो समान अंक या आकृति या रंगों का नियम, rule of two same digits और फिगर्स और कलर्स। चार, चक्रीय घूर्णन या कोरामीन का नियम, रूल ऑफ सर्कुलर मोशन और कोरामेन। इन नियमों के आधार पर पासा से संबंधित किसी भी प्रश्न को हल करने से पहले ये नितांत आवश्यक है कि इन नियमों की तमाम तकनीकी एवं कार्य प्रणाली की हमें गहनता के साथ जानकारी हासिल हो। अतः अब आएं इन नियमों की तकनीकी कार्य प्रणाली एवं सत्यता के मापदंडों का उदाहरण सहित एक नजर डालें। Unique table, rules related to dice problem. One, rule of standardization. Type of dice, only standard dice. Percentage of validity 100%. Rule 2, rule of adjacent digits or figures or colors. Type of dice, standard and general both dice. Percentage of validity 100%. Rule 3, rule of same two digits or figures or colors. Type of dice, standard and general both dice. Percentage of validity 100%. Rules related to dice problem 4. Rule of circular motion or Coramen. Type of dice, standard and general both dice. Percentage of validity 85%. एक, मानकता का नियम, रूल ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन। ऐसे पासा का समूह जिसमें एक ही पासा के एक से अधिक प्रारूप दर्शाए गए हों कि यदि प्रत्येक प्रारूप के दो निकटवर्ती फलकों पर अंकित अंकों का योग सात नहीं होता हो तो मानकता के नियमानुसार ऐसे पासा के दो विपरीत फलकों पर अंकित अंकों का योग निश्चित रूप से सात होगा। जैसे यदि किसी फलक पर कोई अंक अंकित हो तो इसके विपरीत फलक पर अंक अंकित होंगे। एक विपरीत फलक पर छह, दो विपरीत फलक पर पाँच, तीन विपरीत फलक पर चार, चार विपरीत फलक पर तीन, पाँच विपरीत फलक पर दो, छह विपरीत फलक पर एक। अर्थात यदि हम पासा के प्रारूप के आधार पर ये निर्धारण कर लें कि दिया गया पासा मानक पासा है तो इन गणनाओं के आधार पर ऐसे पासा के किसी भी फलक पर अंकित या जो अंकित नहीं भी हों, अंक के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा, इस बात को शीघ्रता एवं सटीकता के साथ आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। नोट, इस नियम का प्रयोग केवल मानक पासा स्टैंडर्ड डाई से संबंधित प्रश्नों को हल करने के लिए ही करना चाहिए। ये नियम पूर्णतः यानी 100 प्रतिशत वैधता से युक्त होता है। अब आए मानक पासा से संबंधित प्रश्नों के कुछ उदाहरण एवं मानकता के नियमानुसार इनके व्याख्या सहित उत्तर के स्पष्टीकरण पर एक नजर डालें। उदाहरण एक, दिए गए पासा में अंक छह के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? यहाँ पर एक चित्र दिया गया है जिसमें सामने की तरफ तीन, ऊपर की सरफेस पे छह और दाहिनी तरफ दो लिखा है। इसी तरह से दूसरे चित्र में ऊपर छह, सामने दो, दाईं तरफ चार। तीसरे चित्र में ऊपर पांच, सामने की तरफ छह, दाईं तरफ चार और चौथे चित्र में ऊपर एक, सामने की तरफ चार और दाईं तरफ दो लिखा है। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन तीन, चार चार, पाँच पाँच। सही उत्तर है विकल्प एक, एक। यहाँ हम देख रहे हैं दिए गए पासा के कोई भी प्रारूप के दो निकटवर्ती फलकों पर अंकित अंकों का योग सात नहीं है, जो कि इस बात की पुष्टि करता है कि दिया गया पासा एक मानक पासा है। अतः मानकता के नियमानुसार ऐसे पासा के दो विपरीत फलकों पर अंकित अंकों का योग निश्चित रूप से सात होगा। अतः अंक छह के विपरीत फलक पर अंकित अंक एक, छह प्लस एक सात होता है, अतः उत्तर एक होगा। उदाहरण दो, यहाँ पर चार पासा दिए गए हैं, उसमें अंक तीन के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? पहले चित्र में ऊपर की तरफ पांच, सामने चार, दाहिनी तरफ छह। दूसरे में सामने छह, ऊपर तीन, दाएं पांच। तीसरे चित्र में सामने एक, ऊपर दो, दाएं तरफ चार। चौथे चित्र में सामने एक, ऊपर चार, दाईं तरफ पांच। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन चार, चार पांच, पांच छह। सही उत्तर है विकल्प तीन, चार। यहाँ हम देख रहे हैं दिए गए पासा के कोई भी प्रारूप के दो निकटवर्ती फलकों पर अंकित अंकों का योग सात नहीं है, जो कि इस बात की पुष्टि करता है कि दिया गया पासा एक मानक पासा है।
अतः मानकता के नियमानुसार ऐसे पासा के दो विपरीत फलकों पर अंकित अंकों का योग निश्चित रूप से सात होगा। अंक तीन के विपरीत फलक पर अंकित अंक चार, तीन प्लस चार सात होता है, अतः उत्तर होगा चार। पृष्ठ पाँच सौ बयालीस। उदाहरण तीन। यहाँ दिए गए पासे में एक ही पासा के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। इन प्रारूपों का ध्यानपूर्वक अवलोकन करके ये ज्ञात करें कि यदि पासा के ऊपरी फलक पर बिंदुओं या डॉट्स की संख्या पाँच है तो इसके निचले फलक पर स्थित बिंदुओं की संख्या क्या होगी? विकल्प है एक एक, दो दो, तीन तीन, चार छह, पाँच चार। सही उत्तर है विकल्प दो दो। यहाँ हम देख रहे हैं, पासा के कोई भी प्रारूप के दो निकटवर्ती फलकों पर अंकित बिंदुओं की संख्या का योग सात नहीं है, जो कि इस बात की पुष्टि करता है कि दिया गया पासा एक मानक पासा है। अतः मानकता के नियमानुसार ऐसे पासा के दो विपरीत फलकों पर अंकित बिंदुओं की संख्या का योग निश्चित रूप से सात होगा। अतः यदि ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या पाँच होगी तो निश्चित ही निचली फलक पर स्थित बिंदुओं की संख्या दो होगी। फाइव प्लस टू सेवन। अतः उत्तर है विकल्प दो दो। उदाहरण चार। यहाँ दिए गए पासा में अंक चार के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? यहाँ पर पहले पासे में है ऊपर एक, सामने की तरफ़ पाँच, दाहिनी तरफ़ तीन। दूसरे चित्र में ऊपर छह, सामने की तरफ़ चार, दाहिनी तरफ़ दो। तीसरे चित्र में ऊपर पाँच, सामने छह, दाहिनी तरफ़ तीन। विकल्प है एक दो दो तीन तीन एक, चार पाँच। सही उत्तर है विकल्प दो, तीन। यहाँ हम देख रहे हैं कि दिए गए पासा के कोई भी प्रारूप के दो निकटवर्ती फलकों पर अंकित अंकों का योग सात नहीं है, जो कि इस बात की पुष्टि करता है कि दिया गया पासा एक मानक पासा है। अतः मानकता के नियमानुसार ऐसे पासा के दो विपरीत फलकों पर अंकित अंकों का योग निश्चित रूप से सात होगा। अतः अंक चार के विपरीत फलक पर अंकित अंक है तीन, चार प्लस तीन यानी कि सात। दो, निकटवर्ती अंकों या आकृतियों या रंगों का नियम, रूल ऑफ़ एडजेसेंट डिजिट्स और फिगर्स और कलर्स। ऐसे पासा का समूह जिसमें एक ही पासा के एक से अधिक प्रारूप दर्शाए गए हों, के किसी भी फलक पर अंकित अंक या आकृति या रंग के यदि चार अलग अलग निकटवर्ती अंक या आकृति या रंग प्राप्त होते हों तो ऐसा अंक या आकृति या रंग जो निकटवर्ती फलकों पर प्राप्त नहीं होता है, वो निश्चित ही उस अंक या आकृति या रंग के विपरीत फलक पर स्थित होगा। नोट, इस नियम का प्रयोग मानक एवं सामान्य, स्टैंडर्ड एंड जनरल दोनों ही प्रकार के पासा से संबंधित प्रश्नों को हल करने के लिए किया जा सकता है। ये नियम पूर्णतः यानी सौ प्रतिशत वैधता से युक्त होता है। उदाहरण पाँच। दिए गए पासा में अंक पाँच के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? इस चित्र में एक पासे के विभिन्न फलक हैं।
पहले चित्र में सामने छह, ऊपर पाँच, दाहिनी तरफ़ तीन। दूसरे चित्र में सामने एक, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ तीन। तीसरे चित्र में सामने छह, ऊपर तीन, दाहिनी तरफ़ पाँच। चौथे चित्र में सामने दो, ऊपर चार, दाहिनी तरफ़ पाँच। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन तीन, चार चार, पाँच, छह। सही उत्तर है विकल्प एक एक। यहाँ हम देख रहे हैं कि अंक पाँच के निकटवर्ती यानी एडजेसेंट फलकों पर चार अलग अलग अंक छह, तीन, दो और चार प्राप्त हो रहे हैं, जबकि अंक एक केवल ऐसा है जो अंक पाँच के निकटवर्ती फलक पर मौजूद नहीं है। अतः निकटवर्ती अंकों के नियमानुसार निश्चित ही अंक पाँच के विपरीत फलक पर अंक एक स्थित होगा, क्योंकि पाँच, छह, तीन, दो और चार एडजेसेंट सरफेस पे तो ऑपोजिट सरफेस पे एक होगा। उदाहरण छह। यहाँ दिए गए पासा में अंक दो के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? पहले पासे में ऊपर दो, सामने पाँच, दाहिनी तरफ़ एक। दूसरे पासे में ऊपर एक, सामने पाँच, दाहिनी तरफ़ छह। तीसरे चित्र में ऊपर चार, आगे छह, दाहिनी तरफ़ पाँच। चौथे चित्र में ऊपर दो, सामने चार, दाहिनी तरफ़ तीन। विकल्प है एक एक, दो तीन तीन चार चार पाँच पाँच छह। सही उत्तर है विकल्प पाँच, छह। यहाँ हम देख रहे हैं कि अंक दो के निकटवर्ती फलकों पर चार अलग अलग अंक पाँच, एक, चार और तीन प्राप्त हो रहे हैं, जबकि अंक छह केवल ऐसा है जो अंक दो के निकटवर्ती फलक पर मौजूद नहीं है। अतः निकटवर्ती अंकों के नियमानुसार निश्चित ही अंक दो के विपरीत फलक पर अंक छह स्थित होगा। In adjacent surface two, five, one, four and three, in opposite surface six. अतः उत्तर है छह। उदाहरण सात, यहाँ दिए गए पासा में आकृति तीर का निशान के विपरीत फलक पर कौन सी आकृति होगी? विभिन्न पासों में आकृतियाँ इस प्रकार हैं। ऊपरी फलक पर तीर का निशान, सामने त्रिभुज, दाएँ तरफ़ वृत्त। दूसरे चित्र में ऊपर सितारे का निशान, सामने तीर, दाहिनी तरफ़ वृत्त। तीसरे में ऊपर सितारे का निशान, दाहिनी तरफ़ छोटे सितारे का निशान और सामने वृत्त। चौथे पासे में ऊपर सितारे का निशान, सामने की तरफ़ गुणा का निशान और दाहिनी तरफ़ तीर की आकृति है। विकल्प है एक ब्लैक सर्कल, दो लिटिल स्टार, तीन ट्रायंगल, चार मल्टीप्लाई, पाँच ब्लैक स्टार। सही उत्तर है विकल्प दो लिटिल स्टार या एस्टेरिक्स। यहाँ हम देख रहे हैं आकृति तीर के निकटवर्ती फलकों पर चार अलग अलग आकृति, त्रिभुज, वृत्त, सितारा और मल्टीप्लाई यानी गुणा का निशान प्राप्त हो रहे हैं, जबकि आकृति एस्टेरिक्स केवल ऐसी है जो आकृति तीर के निकटवर्ती फलक पर मौजूद नहीं है। अतः निकटवर्ती आकृति के नियमानुसार निश्चित ही आकृति तीर के निशान के विपरीत फलक पर आकृति एस्टेरिक्स स्थित होगी।
उदाहरण आठ, यहाँ दिए गए पासा में रंग लाल के विपरीत फलक पर कौन सा रंग होगा? पहले पासे में है ऊपर हरा, सामने लाल, दाहिनी तरफ़ गुलाबी। दूसरे में ऊपर लाल, सामने काला, दाहिनी तरफ़ ब्लू। तीसरे पासे में ऊपर ब्लू, सामने पीला, दाहिनी तरफ़ गुलाबी। विकल्प है एक ब्लू, दो गुलाबी, तीन काला, चार पीला, पाँच हरा। सही उत्तर है विकल्प चार, पीला। यहाँ हम देख रहे हैं रंग लाल के निकटवर्ती फलकों पर रंग हरा, गुलाबी, काला और ब्लू प्राप्त हो रहे हैं, जबकि रंग पीला ही केवल ऐसा है जो रंग लाल के निकटवर्ती फलक पर मौजूद नहीं है। अतः निकटवर्ती रंगों के नियमानुसार निश्चित ही रंग लाल के विपरीत फलक पर रंग पीला मौजूद होगा। तीन, दो समान अंकों या आकृतियों या रंगों का नियम, rule of two same digits और फिगर्स और कलर्स। ऐसे पासा का समूह जिसमें एक ही पासा के एक से अधिक प्रारूप दर्शाए गए हों, कि यदि कोई भी दो प्रारूपों के दो फलकों पर अंकित अंक या आकृति या रंग समान हो तो ऐसी स्थिति में उन पासों के प्रारूप में अंकित शेष यानी रेस्ट असमान अंक या आकृति या रंग आपस में एक दूसरे के निश्चित ही विपरीत होते हैं। पृष्ठ पाँच नोट, इस नियम का प्रयोग मानक एवं सामान्य स्टैंडर्ड एंड जनरल दोनों ही प्रकार के पासों से संबंधित प्रश्नों को हल करने के लिए किया जा सकता है। ये नियम पूर्णतः सौ प्रतिशत वैधता से युक्त होता है। उदाहरण नौ, दिए गए पासा में अंक चार के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? पहले पासे में सामने एक, ऊपर पाँच, दाहिनी तरफ़ तीन। दूसरे चित्र में सामने चार, ऊपर तीन, दाहिनी तरफ़ पाँच। तीसरे चित्र में सामने तीन, ऊपर चार, दाहिनी तरफ़ दो। चौथे चित्र में सामने तीन, ऊपर दो, दाहिनी तरफ़ एक। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन तीन, चार पाँच पाँच छह। सही उत्तर है विकल्प एक एक। चूँकि हमें अंक चार के विपरीत फलक पर स्थित अंक ज्ञात करना है, अतः ऐसी स्थिति में हम सर्वप्रथम ये देखेंगे कि अंक चार किन किन प्रारूपों में मौजूद है और उसके सहयोगी अंक कौन कौन हैं और वे अन्य प्रारूपों में भी मौजूद हैं या नहीं। यहाँ हम देख रहे हैं कि दिए गए पासा के प्रारूप दो और तीन दोनों ही प्रारूपों में अंक चार मौजूद है और प्रारूप दो में उसके सहयोग अंक के रूप में अंक तीन और पाँच तथा प्रारूप तीन में अंक तीन और दो मौजूद हैं जो कि क्रमशः पासा प्रारूप एक और चार में भी मौजूद हैं। इस प्रकार यदि हम पासाओं के प्रारूप पर विचार करें तो पासा प्रारूप एक, पाँच और तीन, पासा प्रारूप दो, पाँच, तीन। एक, इसके विपरीत फलक पर होगा चार या चार के विपरीत फलक पर एक। पासा प्रारूप तीन में तीन और दो, पासा प्रारूप चार में तीन और दो तो चार के विपरीत फलक पर एक या एक के विपरीत फलक पर चार होगा। इस आरेख से स्पष्ट है कि पासों के प्रारूप में पाँच और तीन और तीन और दो कॉमन है और रेस्ट असमान अंक चार और एक हैं। अतः इस स्थिति में इस नियमानुसार हम निश्चित रूप से ये कह सकते हैं कि अंक चार के विपरीत फलक पर अंक एक होगा। अतः उत्तर होगा एक।
नोट, नियम तीन को हम इस प्रकार से भी व्यक्त कर सकते हैं। जिस अंक या आकृति या रंग का विपरीत ज्ञात करना हो, यदि वो किसी विशेष पासा के प्रारूप में मौजूद हो, जबकि उसके दोनों ही सहयोगी अंक, आकृति या रंग अन्य पासा में मौजूद हो तो ऐसी स्थिति में उन दोनों पासा प्रारूपों में स्थित रेस्ट अंक या आकृति या रंग निश्चित ही एक दूसरे के विपरीत होंगे। उदाहरण दस, दिए गए पासा में आकृति सितारे के विपरीत फलक पर कौन सी आकृति होगी? पहले चित्र में ऊपर सितारा, आगे बड़ा सितारा, दाहिनी तरफ़ वृत्त। दूसरे चित्र में ऊपर काला वृत्त, सामने तीर, दाहिनी तरफ़ त्रिभुज। तीसरे में ऊपर त्रिभुज, सामने छोटा सितारा, दाहिनी तरफ़ वृत्त। और चौथे चित्र में ऊपर त्रिभुज, सामने गुणा का निशान और दाहिनी तरफ़ छोटे सितारे का चिन्ह। विकल्प है एक तीर, दो ब्लैक डॉट, काला वृत्त, तीन त्रिभुज, चार छोटे सितारे का निशान और पाँच गुणा का निशान। सही उत्तर है विकल्प तीन, त्रिभुज। पासा प्रारूप एक और तीन से, पासा प्रारूप एक और तीन में सितारा और काला वृत्त कॉमन है, यानी सितारा डिसिमिलर ट्रायंगल या त्रिभुज और त्रिभुज का ऑपोजिट या विपरीत है सितारा। चूँकि पासा प्रारूप एक और तीन में सितारा और ब्लैक डॉट या काला वृत्त कॉमन है, जबकि ब्लैक स्टार यानी बड़ा सितारा और त्रिभुज इनमें असमान आकृति है। अतः इस स्थिति में हम ये कह सकते हैं कि निश्चित ही सितारे के विपरीत फलक पर आकृति त्रिभुज होगी। अतः सही उत्तर है त्रिभुज। उदाहरण ग्यारह, दिए गए पासा में रंग हरा के विपरीत फलक पर कौन सा रंग होगा? पहले पासे में सामने हरा, ऊपर पीला, दाहिनी तरफ़ गुलाबी। दूसरे में सामने हरा, ऊपर काला, दाहिनी तरफ़ पीला। तीसरे में सामने ब्लू, ऊपर गुलाबी, दाहिनी तरफ़ पीला। चौथे में सामने लाल, ऊपर ब्लू, दाहिनी तरफ़ काला। विकल्प है एक लाल, दो गुलाबी, तीन काला, चार ब्लू, पाँच पीला। सही उत्तर है विकल्प चार, ब्लू। पासा प्रारूप एक और तीन से एक और तीन में कॉमन है पीला और गुलाबी और हरा और ब्लू दोनों ही एक दूसरे के विपरीत हैं। चूँकि पासा प्रारूप एक और तीन में रंग पीला और गुलाबी तो कॉमन है, जबकि हरा और ब्लू इनमें मौजूद अलग अलग रंग है। अतः इस स्थिति में हम कह सकते हैं कि निश्चित ही रंग हरा के विपरीत फलक पर ब्लू होगा। चार, चक्रीय घूर्णन या कोरामीन का नियम, रूल ऑफ़ सर्कुलर मोशन और कोरामीन। ऐसे पासा का समूह जिसमें एक ही पासा को एक से अधिक प्रारूपों में दर्शाया गया हो कि फलकों पर अंकित किसी अंक या आकृति या रंग के विपरीत फलक पर अंकित अंक या आकृति या रंग ज्ञात करना हो, और यदि केवल वो जिसका विपरीत ज्ञात करना हो या उसके दोनों सहयोगियों या निकटवर्तियों में से कोई एक अन्य प्रारूप में कॉमन हो, तो ऐसी स्थिति में हम कॉमन फैक्टर से क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन करके विपरीत फलक पर स्थित अंक, आकृति या रंग को आसानी से ज्ञात कर सकते हैं।
नोट, इन तीनों नियमों के आधार पर जब कोई प्रश्न हल नहीं हो तो वैसी स्थिति में इस नियम का प्रयोग करना चाहिए। यहाँ हमने इस नियम को कोरामीन इंजेक्शन के नाम से भी नामकरण किया है, इसलिए कि इस बात से आप अच्छी तरह से वाकिफ होंगे कि किसी भी व्यक्ति को कोरामीन के इंजेक्शन अंतिम विकल्प के रूप में ही दिया जाता है और इसके बाद उसके जीवन की स्थिति बिल्कुल भी संशय मुक्त होती है। ठीक उसी प्रकार इस नियम से हल किए गए प्रश्नों के उत्तर की भी स्थिति कभी-कभी संशययुक्त होती है। अतः अंततः आपको मैं फिर से ये सलाह देना चाहूंगा कि इस नियम का प्रयोग वैसी ही स्थिति में करें जब अन्य तीनों नियमों के आधार पर किसी प्रश्न का समाधान नहीं होता हो। उदाहरण बारह, दिए गए पासे में अंक दो के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? पहले पासे में ऊपर दो, सामने तीन, दाहिनी तरफ चार। दूसरे पासे में ऊपर छह, सामने दो, दाहिनी तरफ चार। तीसरे पासे में ऊपर एक, सामने तीन, दाहिनी तरफ दो। विकल्प है एक पाँच, दो छह, तीन चार, चार एक, पाँच तय नहीं किया जा सकता। पृष्ठ पाँच सौ चवालीस। सही उत्तर है विकल्प एक पाँच। चूंकि हमें अंक दो के विपरीत फलक पर स्थित अंक को ज्ञात करना है, इसलिए हम ये देखेंगे कि स्वयं अंक दो या फिर उसके निकटवर्ती अंकों में से केवल कोई एक कौन से दो प्रारूपों में मौजूद है। इन तथ्यों पर विचार करते हुए इन प्रारूपों में गौर करने पर यहाँ हम देख रहे हैं कि पासा के प्रारूप एक और दो में केवल अंक दो या केवल उसका कोई एक निकटवर्ती अंक नहीं, बल्कि अंक दो और चार दोनों ही मौजूद हैं। अतः इस स्थिति में नियम चार को यहाँ लागू नहीं किया जा सकता, लेकिन प्रारूप दो और तीन में गौर करने पर यहाँ हम देखते हैं कि इन प्रारूपों में केवल अंक दो ही कॉमन है। अतः नियमानुसार कॉमन डिजिट दो से हम क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज इस रूप से रोटेट करके अभीष्ट अंक आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। दो से छह, छह से चार और एंटी क्लॉकवाइज में दो से तीन, तीन से एक। चूंकि पासे में छह अंक मौजूद होते हैं, इसलिए कॉमन अंकों में से नीचे वाले अंक दो को काटकर हम वैसे बाकी अंकों को रखेंगे जो कि व्यवस्थित अंकों में मौजूद नहीं हो। जैसे यहाँ रोटेशन चेन में अंक दो को काटकर वहां पांच दर्शाया गया है। अतः इस प्रकार से हम निश्चित रूप से ये कह सकते हैं कि अंक दो के विपरीत फलक पर अंक पांच होगा। अतः उत्तर है विकल्प एक पांच। उदाहरण तेरह, दिए गए पासा में आकृति एस्टेरिक्स के विपरीत फलक पर कौन सी आकृति होगी? पहले पासे में है ऊपर ट्रायंगल, सामने एस्टेरिक्स, दाहिनी तरफ स्टार। दूसरे पासे में ऊपर स्टार, सामने डॉलर, दाहिनी तरफ एरो। विकल्प है एक एंड, दो ट्रायंगल, तीन एरो, चार ब्लैक स्टार, पांच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प तीन एरो। चूँकि हमें आकृति एस्टेरिक्स के विपरीत फलक पर स्थित आकृति ज्ञात करनी है, इसलिए सर्वप्रथम हम ये देखेंगे कि आकृति एस्टेरिक्स स्वयं या फिर उसके निकटवर्ती एडजेसेंट आकृतियों में से कोई एक अन्य प्रारूप में मौजूद है या नहीं। यहाँ हम इन तथ्यों पर गौर करने पर देखते हैं कि आकृति एस्टेरिक्स तो नहीं, लेकिन उसके निकटवर्ती आकृति ब्लैक स्टार दोनों ही प्रारूप में कॉमन है। अतः नियमानुसार कॉमन आकृति के क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करने पर हम इस प्रकार से आसानी पूर्वक अभीष्ट फलक पर स्थित आकृति ज्ञात कर सकते हैं। इस प्रकार हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि आकृति एस्टेरिक्स के विपरीत फलक पर आकृति एरो होगी। उदाहरण चौदह, दिए गए पासा में रंग पीला के विपरीत फलक पर कौन सा रंग होगा? पहले पासे में ऊपर पीला, सामने हरा, दाहिनी तरफ़ सफ़ेद। दूसरे पासे में ऊपर ब्लू, सामने पीला, दाहिनी तरफ़ सफ़ेद। तीसरे पासे में ऊपर लाल, सामने ब्लू और दाहिनी तरफ़ सफ़ेद। विकल्प है एक ब्लू, दो लाल, तीन हरा, चार सफ़ेद, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प दो, लाल। नियम चार, चक्रीय घूर्णन के अनुसार हम इस प्रश्न को हल करने के लिए प्रारूप एक और दो या प्रारूप तीन को सिलेक्ट नहीं कर सकते, इसलिए कि इन प्रारूपों में क्रमशः दो रंग पीला और सफ़ेद और ब्लू और सफ़ेद कॉमन है, जबकि नियमानुसार कोई एक कॉमन होना चाहिए। जबकि नियम चार के आधार पर विचार करने पर हम यहाँ देख रहे हैं कि प्रारूप एक और तीन रोटेशन के नियम का अनुसरण कर रहा है, इसलिए कि इन दोनों में केवल रंग सफ़ेद कॉमन है। अतः हम फ़र्स्ट और थर्ड प्रारूप के आधार पर रंगों को रोटेट करके आसानी से अभीष्ट विपरीत फलक पर स्थित रंग को इस प्रकार से ज्ञात कर सकते हैं। रोटेशन प्रारूप एक और तीन से सफ़ेद, उससे हरा और फिर पीला, और दूसरे में सफ़ेद, फिर ब्लू, फिर लाल। अभीष्ट विपरीत फलक पर स्थित रंग होगा लाल। नोट, चक्रीय नियमानुसार व्यवस्थित करने पर एक दूसरे के ऊपर नीचे स्थित कंपोनेंट एक दूसरे के विपरीत फलक पर स्थित होते हैं। एन एडवाइस, मुझे उम्मीद है कि पासे से संबंधित प्रश्नों को हल करने के लिए प्रतिपादित इन नियमों में से प्रत्येक नियम से संबंधित उदाहरणों को आप अच्छी तरह समझ चुके होंगे, लेकिन फिर भी पासा से संबंधित प्रश्नों पर आपकी अच्छी और मज़बूत पकड़ हो, इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए आपको ये सलाह दी जाती है कि अभ्यासार्थ प्रश्नों को हल करने से पूर्व आप इन तथ्यों का कम से कम चार पाँच बार अवश्य अध्ययन कर लें। प्रारंभ में ये नियम निश्चित ही आपको अजूबे प्रतीत होंगे, लेकिन निरंतर अध्ययन और अभ्यास करने पर ये ट्रिक्स आपको एक वरदान प्रतीत होंगे और इनके आधार पर आप पासा या डाइस से संबंधित किसी भी प्रश्न को आसानी से हल कर लेंगे। पृष्ठ 545 एक्सरसाइज टाइप वन। निर्देश। दिए गए प्रत्येक प्रश्न में एक ही पासा को एक से अधिक प्रारूपों में दर्शाया गया है।
जिनके फलकों पर अंक एक से छह तक के अलग अलग अंक अंकित किए गए हैं। प्रत्येक प्रश्न में दिए गए प्रारूपों का ध्यानपूर्वक अध्ययन करके इन पर आधारित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। प्रश्न एक, यहाँ दिए गए पासा में अंक तीन के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? पहले चित्र में सामने एक, ऊपर दो, दाहिनी तरफ़ तीन। दूसरे चित्र में सामने एक, ऊपर तीन, दाहिनी तरफ़ पाँच। तीसरे चित्र में सामने दो, ऊपर चार, दाहिनी तरफ़ तीन। विकल्प है एक एक, दो छह, तीन पाँच, चार चार। ये प्रश्न आईएएस एग्ज़ाम उन्नीस सौ बयासी में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प दो, छह। By rule of adjacent digit four two one and five, three in adjacent in opposite six. यहाँ हम देख रहे हैं अंक तीन के एडजेसेंट में अंक चार, दो, एक और पाँच मौजूद हैं, अतः अंक तीन के विपरीत फलक पर अंक छह होगा। प्रश्न दो, यहाँ दिए गए पासे में अंक छह के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? पहले चित्र में सामने तीन, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ दो। दूसरे चित्र में सामने दो, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ चार। तीसरे चित्र में सामने छह, ऊपर पाँच, दाहिनी तरफ़ चार। चौथे चित्र में सामने चार, ऊपर एक, दाहिनी तरफ़ दो। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन तीन, चार चार। ये प्रश्न आईएएस एग्ज़ाम उन्नीस सौ छियासी में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प एक एक। By rule of standardisation six in opposite one. यहाँ हम देख रहे हैं दिया गया डाइस एक स्टैंडर्ड डाइस है, इसलिए रूल ऑफ़ स्टैंडर्डाइजेशन के अनुसार इसे डाइस के दो विपरीत फलकों पर अंकित अंकों का योग सात होगा, अतः छह के विपरीत फलक पर अंक एक होगा। प्रश्न तीन, इस पासे में अंक तीन के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? पहले चित्र में सामने चार, ऊपर पाँच, दाहिनी तरफ़ छह। दूसरे चित्र में सामने एक, ऊपर दो, दाहिनी तरफ़ चार। तीसरे चित्र में सामने छह, ऊपर तीन, दाहिनी तरफ़ पाँच। और चौथे चित्र में सामने एक, ऊपर चार, दाहिनी तरफ़ पाँच। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन चार चार छह। ये प्रश्न आईएएस एग्ज़ाम उन्नीस सौ सतासी में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प तीन, चार। By rule of standardisation three in opposite four. यहाँ हम देख रहे हैं दिया गया डाइस एक स्टैंडर्ड डाइस है, इसलिए रूल ऑफ़ स्टैंडर्डाइजेशन के अनुसार ऐसे डाइस के दो विपरीत फलकों पर अंकित अंकों का योग सात होगा, अतः अंक तीन के विपरीत फलक पर अंक चार होगा। प्रश्न चार, दिए गए पासे में अंक तीन के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? पहले चित्र में सामने तीन, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ एक। दूसरे चित्र में सामने दो, ऊपर पाँच, दाहिनी तरफ़ चार। तीसरे चित्र में सामने पाँच, ऊपर तीन, दाहिनी तरफ़ एक। चौथे चित्र में सामने तीन, ऊपर दो, दाहिनी तरफ़ छह। विकल्प है एक दो दो तीन तीन चार चार छह। ये प्रश्न आईएएस एग्ज़ाम उन्नीस सौ नवासी में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार चार।
By rule of standardisation three in opposite four, अतः अंक तीन के विपरीत फलक पर अंक चार होगा। नोट, ऐसा डाइस जिसके कोई भी दो निकटवर्ती फलकों पर अंकित अंकों का योग सात नहीं हो, ऐसे डाइस को स्टैंडर्ड डाइस कहते हैं। ऐसे डाइस के दो विपरीत फलकों पर अंकित अंकों का योग हमेशा ही सात होता है, जैसे वन और सिक्स सेवन, टू और फाइव सेवन, थ्री और फोर सेवन। प्रश्न पाँच, दिए गए पासा में अंक तीन के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? पहले चित्र में सामने एक, ऊपर दो, दाहिनी तरफ़ तीन, दूसरे चित्र में सामने एक, ऊपर तीन, दाहिनी तरफ़ पाँच, तीसरे चित्र में सामने दो, ऊपर चार, दाहिनी तरफ़ तीन। विकल्प है एक एक, दो छह, तीन चार चार पाँच। ये प्रश्न आईएएस एग्ज़ाम उन्नीस सौ बयानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प दो, छह। By rule of adjacent digit three, adjacent में फोर टू वन एंड five है तो ऑपोजिट में सिक्स होगा। प्रश्न छह, यहाँ एक ही पासे के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। यदि पासे के निचले फलक पर अंक दो को कर दिया जाए तो पासा के ऊपरी फलक पर इस स्थिति में कौन सा अंक आ जाएगा? पहले चित्र में है सामने दो, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ चार। दूसरे चित्र में सामने एक, ऊपर पाँच, दाहिनी तरफ़ तीन। विकल्प है एक एक, दो तीन, तीन चार चार पाँच। ये प्रश्न असिस्टेंट ग्रेड एग्ज़ाम उन्नीस सौ तिरानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, पाँच। By rule of standardization in bottom surface two, in top surface five. यहाँ हम देख रहे हैं दिया गया डाइस एक स्टैंडर्ड डाइस है। अतः ऐसी स्थिति में यदि निचले फलक पर अंक दो हो तो निश्चित ही ऊपरी फलक पर अंक पाँच होगा। प्रश्न सात, यहाँ एक ही पासा के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। यदि अंक पाँच को ऊपरी फलक पर कर दिया जाए तो इस स्थिति में निचले फलक पर कौन सा अंक आएगा? यहाँ पर पहले चित्र में सामने चार, ऊपर एक, दाहिनी तरफ़ दो, दूसरे चित्र में सामने दो, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ तीन। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन तीन, चार छह। ये प्रश्न असिस्टेंट ग्रेड एग्ज़ाम उन्नीस सौ तिरानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प दो दो। By rule of standardization in top surface five, in bottom surface two. यहाँ हम देख रहे हैं दिया गया डाइस एक स्टैंडर्ड डाइस है। अतः ऐसी स्थिति में यदि ऊपरी फलक पर अंक पाँच है तो निश्चित ही निचले फलक पर अंक दो होगा। प्रश्न आठ, यहाँ एक पासा के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। यदि इस पासा में अंक चार को ऊपरी फलक पर कर दिया जाए तो ऐसी स्थिति में निचले फलक पर कौन सा अंक होगा? पहले चित्र में है सामने तीन, ऊपर एक, दाहिनी तरफ़ दो। दूसरे चित्र में सामने पाँच, ऊपर एक, दाहिनी तरफ़ छह। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन पाँच, चार छह। ये प्रश्न असिस्टेंट ग्रेड एग्ज़ाम उन्नीस सौ पचानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प एक एक।
By rule of adjacent digit one in adjacent five six three and two in opposite four. By rule of circular motion one two three one cut करके सिक्स एंड फाइव वन के ऑपोजिट फोर होगा और फोर के ऑपोजिट वन। यहाँ हम देख रहे हैं दोनों ही नियम से इस बात की पुष्टि हो रही है कि यदि ऊपरी फलक पर अंक चार हो तो निश्चित ही निचले फलक पर अंक एक होगा। प्रश्न नौ, यहाँ एक ही पासा के तीन प्रारूपों को दर्शाया गया है। इस पासा में अंक चार के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? पहले चित्र में है ऊपर एक, सामने तीन, दाहिनी तरफ़ छह। दूसरे चित्र में ऊपर एक, सामने चार, दाहिनी तरफ़ तीन। तीसरे चित्र में ऊपर छह, सामने दो, दाहिनी तरफ़ पाँच। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन पाँच, चार छह। ये प्रश्न होटल मैनेजमेंट एग्ज़ाम अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, छह। By rule of same two digit, dice format one and two से one and three same, four opposite है सिक्स के या सिक्स ऑपोजिट है फोर के। यहाँ हम देख रहे हैं प्रारूप एक और दो में एक और तीन दो अंक समान हैं, इसलिए ऐसी स्थिति में असमान अंक चार और छह निश्चित रूप से एक दूसरे के विपरीत होंगे। अतः अंक चार के विपरीत फलक पर अंक छह होगा। प्रश्न दस, यहाँ एक ही पासा के तीन प्रारूपों को दर्शाया गया है। इन तीनों प्रारूपों के निचली सतह पर कौन सा अंक होगा? पहले चित्र में सामने तीन, ऊपर चार, दाहिनी तरफ़ छह। दूसरे चित्र में सामने दो, ऊपर चार, दाहिनी तरफ़ तीन। तीसरे चित्र में सामने एक, ऊपर चार, दाहिनी तरफ़ दो। विकल्प है एक, पाँच पाँच पाँच, दो, पाँच, छह, एक, तीन, छह, पाँच, दो, चार, छह छह, दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प एक, पाँच पाँच पाँच। By rule of adjacent digit four in adjacent three six two and one in opposite five. यहाँ हम देख रहे हैं अंक चार के निकटवर्ती फलकों पर अंक तीन, छह, दो और एक मौजूद हैं। अतः निश्चित ही अंक चार के विपरीत फलक पर अंक पाँच होगा। अतः तीनों प्रारूपों के निचले फलक पर क्रमशः अंक पाँच, पाँच और पाँच होगा। प्रश्न ग्यारह, यहाँ एक ही पासा के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। यदि इस पासा के ऊपरी फलक पर अंक पाँच को रखा जाए तो इसके निचले फलक पर कौन सा अंक होगा? पहले चित्र में सामने चार, ऊपर एक, दाहिनी तरफ़ दो। दूसरे चित्र में सामने दो, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ तीन। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन तीन, चार छह। ये प्रश्न असिस्टेंट ग्रेड एग्ज़ाम उन्नीस सौ सत्तानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प दो दो। By rule of standardization in top surface five, in bottom surface two. यदि अंक पाँच ऊपरी फलक पर है तो निश्चित ही निचले फलक पर अंक दो होगा। निर्देश, यहाँ एक ही पासा के तीन प्रारूपों को दर्शाया गया है। इनका ध्यानपूर्वक अध्ययन करके प्रश्न संख्या 12 से 14 तक के प्रश्नों का उत्तर दीजिए।
चित्र एक में सामने छह, ऊपर तीन, दाहिनी तरफ़ दो, दूसरे चित्र में सामने पाँच, ऊपर तीन, दाहिनी तरफ़ छह, तीसरे चित्र में सामने पाँच, ऊपर चार, दाहिनी तरफ़ तीन। ये प्रश्न UP C S A A S exam उन्नीस सौ अट्ठानवे में पूछा जा चुका है। प्रश्न बारह, अंक दो के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? विकल्प है एक एक, दो चार, तीन पाँच, चार तय नहीं किया जा सकता। सही उत्तर है विकल्प तीन, पाँच। By rule of same two digit dice format one and two से थ्री एंड सिक्स कॉमन है तो टू का ऑपोजिट फाइव या फाइव का ऑपोजिट टू होगा। यहाँ हम देख रहे हैं कि प्रारूप एक और दो में अंक तीन और छह कॉमन है। ऐसी स्थिति में निश्चित ही अंक दो के विपरीत फलक पर अंक पाँच होगा। प्रश्न तेरह, प्रारूप एक के निचले फलक पर कौन सा अंक होगा? विकल्प है एक एक, दो चार, तीन पाँच, चार इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प एक एक। By rule of adjacent digit three in adjacent six two five and four in opposite one. यहाँ हम देख रहे हैं अंक तीन के निकटवर्ती फलकों पर अंक छह, दो, पाँच और चार मौजूद है। अतः ऐसी स्थिति में निश्चित ही अंक तीन के विपरीत फलक पर अंक एक होगा। पृष्ठ पाँच सौ छियालीस। प्रश्न चौदह, अंक छह के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? विकल्प है एक एक, दो, चार, तीन, पाँच, चार निर्धारित नहीं किया जा सकता। सही उत्तर है विकल्प दो दो। By rule of same two digit dice format two और थ्री से five and three common six का ऑपोजिट फोर होगा। यहाँ हम देख रहे हैं प्रारूप दो और तीन में अंक पाँच और तीन कॉमन है, अतः ऐसी स्थिति में निश्चित ही अंक छह के विपरीत फलक पर अंक चार होगा। निर्देश, यहाँ एक ही पासा के तीन प्रारूपों को दर्शाया गया है, जिनमें अंक एक से छह तक अंकित किए गए हैं। दिए गए प्रारूपों का ध्यानपूर्वक अध्ययन करके इन पर आधारित प्रश्न पंद्रह से सत्रह तक का उत्तर दीजिए। पहले चित्र में है, सामने छह, ऊपर तीन, दाहिनी तरफ़ दो। दूसरे चित्र में सामने पाँच, ऊपर तीन, दाहिनी तरफ़ छह। तीसरे चित्र में सामने पाँच, ऊपर चार, दाहिनी तरफ़ तीन। ये प्रश्न SSC assistant grade PT exam उन्नीस सौ अट्ठानवे में पूछा जा चुका है। प्रश्न पंद्रह, अंक दो के सामने वाले फलक पर कौन सा अंक होगा? विकल्प है एक एक, दो चार, तीन पाँच, चार निर्धारित नहीं किया जा सकता। सही उत्तर है विकल्प तीन, पाँच। By rule of same two digit dice format one and two से three and six common two का ऑपोजिट फाइव। यहाँ हम देख रहे हैं डाइस प्रारूप एक और दो में अंक तीन और छह कॉमन है, अतः निश्चित ही अंक दो के सामने वाले फलक पर अंक पाँच होगा।
प्रश्न सोलह, अंक छह के सामने वाले फलक पर कौन सा अंक होगा? विकल्प है एक एक, दो पाँच, तीन चार चार निर्धारित नहीं किया जा सकता। सही उत्तर है विकल्प तीन, चार। By rule of same two digit dice format two and three से थ्री एंड फाइव कॉमन है, सिक्स का ऑपोजिट फोर होगा। यहाँ हम देख रहे हैं डाइस प्रारूप दो और तीन में अंक तीन और पाँच कॉमन है, अतः इस स्थिति में निश्चित ही अंक छह के सामने वाले फलक पर अंक चार होगा। प्रश्न सत्रह, प्रारूप एक के निचले फलक पर कौन सा अंक होगा? विकल्प है एक एक, दो चार, तीन पाँच, चार इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प एक एक। By rule of adjacent digit प्रारूप एक के निचले फलक पर इक्वल टू थ्री के विपरीत में थ्री के एडजेसेंट हैं six two five and four, opposite में होगा वन। यहाँ हम देख रहे हैं अंक तीन के निकटवर्ती फलकों पर अंक छह, दो, पाँच और चार मौजूद हैं, अतः इस स्थिति में निश्चित ही अंक तीन के विपरीत फलक पर अर्थात प्रारूप एक के निचले फलक पर अंक एक होगा। प्रश्न अठारह, यहाँ एक ही पासा के चार प्रारूपों को दर्शाया गया है जिनके फलकों पर एक से छह तक के अंक अंकित हैं। इनमें अंक दो के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? पहले चित्र में सामने तीन, ऊपर दो, दाहिनी तरफ चार। दूसरे चित्र में सामने तीन, ऊपर एक, दाहिनी तरफ दो। तीसरे चित्र में सामने पांच, ऊपर तीन, दाहिनी तरफ चार। चौथे चित्र में सामने दो, ऊपर छह, दाहिनी तरफ चार। विकल्प है एक तीन, दो चार, तीन पांच, चार छह। ये प्रश्न एम ए टी एग्जाम जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प तीन, पांच। By rule of adjacent digit, two की एडजेसेंट डिजिट्स हैं three, four, one and six, opposite में फाइव। यहाँ हम देख रहे हैं अंक दो के निकटवर्ती फलकों पर अंक तीन, चार, एक और छह मौजूद हैं, अतः इस स्थिति में निश्चित ही अंक दो के विपरीत फलक पर अंक पांच होगा। प्रश्न उन्नीस, यहाँ एक ही पासा के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है, इनमें अंक चार के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? पहले चित्र में है सामने तीन, ऊपर दो, दाहिनी तरफ चार। दूसरे चित्र में सामने एक, ऊपर चार, दाहिनी तरफ पांच। विकल्प है एक पांच, दो तीन, तीन दो, चार छह। ये प्रश्न एम ए टी एग्जाम जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, छह। By rule of adjacent digit, four in adjacent two, three, one and five, in opposite six. यहाँ हम देख रहे हैं अंक चार के निकटवर्ती फलकों पर अंक दो, तीन, एक और पांच मौजूद हैं, अतः इस स्थिति में निश्चित ही अंक चार के विपरीत फलक पर अंक छह होगा।
निर्देश, एक डिब्बे के छह फलकों पर F1, F2, F3, F4, F5 और F6 अंकित है, जैसा कि यहाँ चित्र में बताया गया है। इसके आधार पर प्रश्न संख्या 20 से 22 तक के प्रश्नों का उत्तर दें। पहले चित्र में ऊपर F1, सामने F2, दाहिनी तरफ़ F3। दूसरे चित्र में सामने F3, ऊपर F4, दाहिनी तरफ़ F5। तीसरे चित्र में सामने F5, ऊपर F6, दाहिनी तरफ़ F1। ये प्रश्न RMAT MBA exam उन्नीस सौ अट्ठानवे में पूछा जा चुका है। प्रश्न 20, इनमें से कौन से फलक आसन्न एडजेसेंट फलक बनाते हैं? विकल्प है एक F1, F5, F3, दो F6, F2, F5, तीन F3, F2, F5, चार F5, F1, F4। सही उत्तर है विकल्प एक F1, F5, F3। By rule of adjacent digit F3 in adjacent F1, F2, F4 and F5, in opposite F6. F1 in adjacent F2, F3, F5 and F6, in opposite F4. F2 and F5 are in opposite. यहाँ हम देख रहे हैं F1, F2, F3 के विपरीत फलक पर क्रमशः F4, F5, F6 मौजूद हैं। अतः इस स्थिति में केवल विकल्प एक में दिए गए अक्षर अंक F1, F5, F3 adjacent फलक बनाएँगे। प्रश्न इक्कीस, F3 के विपरीत फलक पर क्या है? विकल्प है एक F6, दो F1, तीन F4, चार F2। सही उत्तर है विकल्प एक F6। By rule of adjacent digit F3 in adjacent F1, F2, F4 and F5 in opposite F6। यहाँ हम देख रहे हैं F3 के एडजेसेंट में F1, F2, F4 और F5 मौजूद हैं, अतः निश्चित ही F3 के विपरीत फलक पर F6 होगा। प्रश्न 22, यदि डिब्बे के कोनों को A, B, C और D से नामांकित किया जाए, जैसा कि प्रारूप तीन में बताया है, तो ए बी किनारे के दूसरे निकटवर्ती फलक पर क्या होगा? विकल्प है एक F1, दो F2, तीन F3, चार F4। सही उत्तर है विकल्प दो F2। By rule of adjacent digit A B किनारे के पहले निकटवर्ती फलक पर F6, A B किनारे के दूसरे निकटवर्ती फलक पर F5 के विपरीत फलक पर F5 के एडजेसेंट में होंगे F1, F6, F3 और F4 और ऑपोजिट में होगा F2। यहाँ हम देख रहे हैं F5 के निकटवर्ती फलकों पर F1, F6, F3 और F4 मौजूद हैं, अतः इस स्थिति में निश्चित ही F5 के विपरीत फलक पर F2 होगा। प्रश्न तेईस, यहाँ एक ही पासे के चार प्रारूपों को दर्शाया गया है, इनमें अंक चार के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा?
पहले चित्र में सामने एक, ऊपर पाँच, दाहिनी तरफ़ तीन, दूसरे चित्र में सामने चार, ऊपर तीन, दाहिनी तरफ़ पाँच, तीसरे चित्र में सामने तीन, ऊपर चार, दाहिनी तरफ़ दो, चौथे चित्र में सामने तीन, ऊपर दो, दाहिनी तरफ़ एक। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन पाँच, चार छह। ये प्रश्न E S I C exam जुलाई 1999 में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प एक एक। By rule of same two digit dice format one and two से फाइव एंड थ्री कॉमन है तो फोर का ऑपोजिट वन होगा। यहाँ हम देख रहे हैं डाइस प्रारूप एक और दो में अंक पाँच और तीन कॉमन है। अतः इस स्थिति में निश्चित ही इनमें मौजूद शेष अंक चार और एक एक दूसरे के विपरीत होंगे। अतः चार के विपरीत फलक पर अंक एक होगा। प्रश्न चौबीस। यहाँ एक ही पासा के चार प्रारूपों को दर्शाया गया है। यदि इस पासा के ऊपरी फलक पर अंक छह को ले आया जाए तो इसके निचले फलक पर कौन सा अंक आएगा? पहले चित्र में है, सामने छह, ऊपर तीन, दाहिनी तरफ़ दो, दूसरे चित्र में सामने पाँच, ऊपर चार, दाहिनी तरफ़ एक, तीसरे चित्र में सामने दो, ऊपर एक, दाहिनी तरफ़ तीन, चौथे चित्र में सामने तीन, ऊपर दो, दाहिनी तरफ़ एक। विकल्प है एक एक, दो, तीन तीन, चार चार, पाँच। ये प्रश्न एसएससी एलडीसी पीटी एग्ज़ाम जनवरी 2000 में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प एक एक। बाय रूल ऑफ़ स्टैंडर्डाइजेशन यहाँ हम देख रहे हैं दिया गया डाइस एक स्टैंडर्ड डाइस है। अतः रूल ऑफ़ स्टैंडर्डाइजेशन के अनुसार यदि अंक छह को ऊपरी फलक पर रखा जाए तो निश्चित ही निचले फलक पर अंक एक होगा। नोट, स्टैंडर्ड डाइस के दो विपरीत फलकों पर अंकित अंकों का योग हमेशा साथ होता है। और अंतिम प्रश्न प्रश्न 25 यहाँ एक ही पासा के चार प्रारूपों को बताया गया है। इस पासा में अंक चार के सामने वाले फलक पर कौन सा अंक होगा? पहले चित्र में सामने पाँच, ऊपर दो, दाहिनी तरफ़ एक, दूसरे चित्र में सामने पाँच, ऊपर एक, दाहिनी तरफ़ छह, तीसरे चित्र में सामने छह, ऊपर चार, दाहिनी तरफ़ पाँच, चौथे चित्र में सामने तीन, ऊपर दो, दाहिनी तरफ़ चार। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन तीन, चार पाँच। ये प्रश्न एसएससी एलडीसी पीटी एग्ज़ाम जनवरी 2002 में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प एक एक। By rule of adjacent digit four की एडजेसेंट है six five two and three opposite है वन यहाँ हम देख रहे हैं अंक चार के एडजेसेंट फलकों पर अंक छह, पाँच, दो और तीन मौजूद हैं। अतः इस स्थिति में निश्चित ही अंक चार के विपरीत फलक पर अंक एक होगा। नोट, जिस अंक का विपरीत अंक ज्ञात करना हो, यदि उस अंक के चार अलग अलग निकटवर्ती अंक प्राप्त होते हों तो वो अंक जो कि उस अंक के निकटवर्ती फलक पर प्राप्त नहीं होता है, वो निश्चित ही उस अंक का विपरीत अंक होता है। इसी के साथ टाइप एक के प्रश्न समाप्त।
टाइप दो। निर्देश। दिए गए प्रत्येक प्रश्न में एक ही पासा को एक से अधिक प्रारूपों में दर्शाया गया है, जिनके फलकों पर अंक एक से छह तक के लिए अलग अलग एक से छह कालांकित बिंदु को अंकित किया गया है। प्रत्येक दिए गए प्रारूप का ध्यानपूर्वक अध्ययन करके इन पर आधारित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। प्रश्न 26 यहाँ एक ही पासे के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है, जिनके फलकों पर एक से छह तक बिंदुओं को अंकित किया गया है। यदि पासा के निचले फलक पर तीन बिंदु हो तो ऊपरी फलक पर कितने बिंदु होंगे? पहले चित्र में ऊपरी फलक पर छह बिंदु, सामने दो, दाहिनी तरफ़ तीन, दूसरे चित्र में सामने तीन, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ चार। विकल्प है एक एक और पाँच, दो दो, तीन तीन, चार, पाँच। ये प्रश्न सेक्शन ऑफिसर्स एग्ज़ाम उन्नीस सौ तिरानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प एक एक या फिर पाँच। By rule of adjacent digit three in adjacent two six and four in opposite either one और फाइव यहाँ हम देख रहे हैं तीन बिंदु के एडजेसेंट में केवल टू फोर एंड सिक्स बिंदु ही प्राप्त हो रहे हैं। अतः इस स्थिति में यदि निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या तीन हो तो ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या या तो एक या फिर पाँच होगी। प्रश्न सत्ताईस। यहाँ एक ही समानांतर षष्ठ फलक के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। यदि ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या तीन हो तो इसके निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या कितनी होगी? पहले चित्र में ऊपर पाँच, सामने एक, दाहिनी तरफ़ दो, दूसरे चित्र में सामने दो, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ तीन। विकल्प है एक एक, दो चार, तीन पाँच, चार छह। ये प्रश्न इनकम टैक्स और सेंट्रल एक्साइज एग्ज़ाम उन्नीस सौ चौरानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प तीन, पाँच। By rule of circular motion two one five two six three one and two में कॉमन है two here five and three dots are opposite of each other यहाँ हम देख रहे हैं कॉमन बिंदुओं की संख्या दो से रोटेट करने पर हमें बिंदुओं की संख्या पाँच और तीन एक दूसरे के विपरीत प्राप्त हो रही है। अतः इस स्थिति में यदि ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या तीन हो तो निश्चित ही इसके निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या पाँच होगी। प्रश्न अट्ठाईस। यहाँ एक ही पासा के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। जब चार गोले नीचे की ओर होंगे तो ऊपर के फलक पर कितने गोले होंगे? पहले चित्र में सामने चार, ऊपर दो, दाहिनी तरफ़ एक। दूसरे चित्र में सामने तीन, ऊपर पाँच, दाहिनी तरफ़ एक। विकल्प है एक तीन, दो चार, तीन पाँच, चार छह। ये प्रश्न इनकम टैक्स और सेंट्रल एक्साइज एग्ज़ाम उन्नीस सौ चौरानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प एक, तीन। बाय रूल ऑफ़ स्टैंडर्डाइजेशन यहाँ हम देख रहे हैं दिया गया डाइस एक स्टैंडर्ड डाइस है। अतः इस स्थिति में चार गोले निचले फलक पर हों तो निश्चित ही ऊपरी फलक पर गोले की संख्या तीन होगी। नोट, स्टैंडर्ड डाइस के दो विपरीत फलकों पर अंकित बिंदुओं की संख्या का योग हमेशा ही सात होता है।
पृष्ठ पाँच सौ सैंतालीस, प्रश्न उनतीस। यहाँ एक ही पासा के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। यदि इसके निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या एक हो तो ऊपर वाले फलक पर कितने बिंदु होंगे? पहले चित्र में है सामने तीन, दाईं तरफ़ चार, ऊपर पाँच, और दूसरे चित्र में सामने तीन, दाईं तरफ़ दो, ऊपर छह। विकल्प है एक दो दो तीन तीन चार चार पाँच। ये प्रश्न असिस्टेंट ग्रेड एग्ज़ाम उन्नीस सौ चौरानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प दो, तीन। By rule of adjacent digit, three in adjacent, five four six and two, in opposite one. यहाँ हम देख रहे हैं तीन बिंदु वाले फलक के एडजेसेंट फलकों पर पाँच, चार, छह और दो बिंदु मौजूद हैं। अतः इस स्थिति में निश्चित ही तीन बिंदु वाले फलक के विपरीत फलक पर बिंदुओं की संख्या केवल एक होगी। अतः यदि निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या एक है तो निश्चित ही ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या तीन होगी। प्रश्न तीस। यहाँ एक ही ब्लॉक के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। यदि निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या छह है तो ऊपर के फलक पर बिंदुओं की संख्या कितनी होगी? पहले चित्र में सामने एक, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ दो, दूसरे चित्र में सामने तीन, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ चार। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन चार चार पाँच। ये प्रश्न यूडीसी एग्ज़ाम उन्नीस सौ पचानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, पाँच। By rule of adjacent digit six in adjacent one two three and four in opposite five. यहाँ हम देख रहे हैं छह बिंदु वाले फलक के निकटवर्ती फलकों पर बिंदुओं की संख्या एक, दो, तीन और चार है। अतः इस स्थिति में यदि निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या छह है तो निश्चित ही ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या पाँच होगी। प्रश्न इकतीस। यहाँ एक ही पासा के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। जब बिंदुओं की संख्या तीन निचले फलक पर हो तो ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या कितनी होगी? पहले चित्र में सामने चार, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ तीन। दूसरे चित्र में सामने तीन, ऊपर पाँच, दाहिनी तरफ़ दो। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन तीन, चार चार। ये प्रश्न यूडीसी एग्ज़ाम उन्नीस सौ पचानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, पाँच। By rule of adjacent digit six in adjacent one two three and four in opposite five. यहाँ हम देख रहे हैं छह बिंदु वाले फलक के निकटवर्ती फलकों पर बिंदुओं की संख्या एक, दो, तीन और चार है। अतः इस स्थिति में यदि निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या छह हो तो निश्चित ही ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या पाँच होगी। प्रश्न इकतीस। यहाँ एक ही पासा के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। जब बिंदुओं की संख्या तीन निचले फलक पर हो तो ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या कितनी होगी?
पहले चित्र में सामने चार, दाहिनी तरफ़ तीन, ऊपर छह और दूसरे चित्र में सामने तीन, दाहिनी तरफ़ दो, ऊपर पाँच बिंदु हैं। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन तीन, चार चार। ये प्रश्न यूडीसी एग्ज़ाम उन्नीस में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार चार। By rule of adjacent digit three in adjacent four five six and two in opposite one. अतः यदि बिंदुओं की संख्या तीन निचले फलक पर हो तो निश्चित ही ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या एक होगी। प्रश्न बत्तीस। यहाँ एक ही ब्लॉक के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। जब ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या एक है तो निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या कितनी होगी? पहले चित्र में है सामने पाँच, ऊपर दो बिंदु दाहिने तरफ़ एक और दूसरे चित्र में सामने तीन, ऊपर दो और दाहिनी तरफ़ छह बिंदु। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन तीन, चार छह। ये प्रश्न यूडीसी एग्ज़ाम उन्नीस में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प एक एक। By rule of circular motion two one five two six three. One opposite to six. यहाँ हम देख रहे हैं कॉमन बिंदु दो से रोटेट करने पर हमें एक और छह दूसरे विपरीत में प्राप्त हो रहे हैं। अतः इस स्थिति में यदि ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या एक है तो निश्चय ही निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या छह होगी। प्रश्न तैतीस। यहाँ एक ही पासे के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। जब निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या दो हो तो ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या कितनी होगी? पहले चित्र में सामने पाँच, दाहिनी तरफ़ तीन, ऊपर एक। दूसरे चित्र में सामने दो, दाहिनी तरफ़ एक और ऊपर चार बिंदु दिए गए हैं। विकल्प है एक, दो दो, तीन तीन, पाँच, चार, छह। ये प्रश्न असिस्टेंट ग्रेड एग्ज़ाम उन्नीस में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प तीन, पाँच। By rule of standardization two opposite to five and five opposite to two. यहाँ हम देख रहे हैं कि दिया गया डाइस एक स्टैंडर्ड डाइस है। अतः ऐसी स्थिति में यदि निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या दो हो तो निश्चित ही ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या पाँच होगी। प्रश्न चौंतीस। यदि किसी घनाकार ब्लॉक के दो विपरीत फलकों पर अंकित बिंदुओं की संख्या का योग सात है तो दिए गए प्रारूपों में से कौन सा प्रारूप सही है? पहले चित्र में सामने चार, ऊपर पाँच, दाहिनी तरफ़ दो बिंदु। दूसरे चित्र में सामने चार, ऊपर पाँच, बाईं तरफ़ एक और दाहिनी तरफ़ तीन बिंदु। तीसरे चित्र में सामने चार, ऊपर पाँच, दाहिनी तरफ़ एक बिंदु और चौथे चित्र में सामने छह, ऊपर पाँच, दाहिनी तरफ़ दो बिंदु दिए गए हैं। ये प्रश्न एसएससी एलडीसी एग्ज़ाम उन्नीस में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प तीन, जिस प्रारूप में सामने चार, ऊपर पाँच और दाहिनी तरफ़ एक बिंदु दिया गया है, वही सही प्रारूप है। बाय रूल ऑफ़ स्टैंडर्डाइजेशन दो विपरीत फलकों पर बिंदुओं की संख्या बराबर सात। स्टैंडर्ड डाइस यहाँ हम देख रहे हैं। डाइस प्रारूप तीन के अतिरिक्त अन्य सभी प्रारूपों के दो निकटवर्ती फलकों पर अंकित बिंदुओं की संख्या का योग सात हो रहा है। अतः केवल प्रारूप तीन प्रश्न में दिए गए कंडीशन को फॉलो करता है। प्रश्न पैंतीस। यदि किसी घनाकार ब्लॉक के दो विपरीत फलकों पर अंकित बिंदुओं की संख्या का योग सात है तो दिए गए प्रारूप में से उस प्रारूप का चयन करें जो बिल्कुल सही है। पहले प्रारूप में पाँच बिंदु सामने, ऊपर तीन, दाहिनी तरफ़ एक। दूसरे प्रारूप में सामने तीन, ऊपर पाँच, दाहिनी तरफ़ दो। तीसरे प्रारूप में सामने छह, ऊपर तीन, दाहिनी तरफ़ चार। चौथे प्रारूप में सामने छह, ऊपर दो, दाहिनी तरफ़ एक बिंदु है। ये प्रश्न एसएससी एलडीसी एग्ज़ाम उन्नीस में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प एक, केवल प्रारूप पहला सही है। By rule of standardisation standard dice के दो निकटवर्ती फलकों पर अंकित बिंदुओं की संख्या का योग कभी भी सात नहीं होता है। अतः रूल ऑफ़ स्टैंडर्डाइजेशन के अनुसार केवल प्रारूप एक सही है। प्रश्न छत्तीस। यहाँ दिए गए पासे के आरेख में अंकित बिंदुओं एक से छह तक का अवलोकन करते हुए ये ज्ञात करें कि जिस फलक पर चार बिंदुओं को अंकित किया गया है, ठीक उसके विपरीत फलक पर कितने बिंदु होंगे? पहले प्रारूप में है सामने एक, ऊपर दो, दाहिनी तरफ़ पाँच, और दूसरे प्रारूप में सामने चार, ऊपर एक, दाहिनी तरफ़ पाँच। विकल्प है एक, दो दो, तीन तीन, पाँच, चार, छह। ये प्रश्न इनकम टैक्स और सेंट्रल एक्साइज एग्ज़ाम उन्नीस सौ छियानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प एक, दो। By rule of same two dots यहाँ हम देख रहे हैं दोनों ही प्रारूपों में बिंदुओं की संख्या एक और पाँच कॉमन है। अतः इस स्थिति में निश्चित ही चार बिंदु वाले फलक के विपरीत फलक पर बिंदुओं की संख्या दो होगी। प्रश्न सैंतीस। यहाँ एक ही पासा के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। इस पासा के निचले फलक पर जब बिंदुओं की संख्या तीन होगी तो इसके ऊपर के फलक पर बिंदुओं की संख्या कितनी होगी? पहले चित्र में है, सामने दो, ऊपर छह और दाहिनी तरफ़ चार बिंदु। दूसरे चित्र में सामने दो, ऊपर चार, दाहिनी तरफ़ तीन बिंदु। विकल्प है एक दो दो तीन तीन चार चार छह। ये प्रश्न सीबीआई सीपीओ एग्ज़ाम फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, छह। By rule of same dots, four and two common in both format, three and six opposite of each other. अतः निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या तीन है तो निश्चित ही ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या छह होगी।
प्रश्न अड़तीस। एक ही पासे के चार प्रारूपों को यहाँ दर्शाया गया है। इस पासा के एक बिंदु वाले फलक के विपरीत फलक पर बिंदुओं की संख्या कितनी होगी? पहले प्रारूप में है सामने तीन, ऊपर एक, दाहिनी तरफ़ दो। दूसरे प्रारूप में सामने दो, ऊपर एक, दाहिनी तरफ़ पाँच। तीसरे प्रारूप में सामने पाँच, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ दो। चौथे प्रारूप में सामने दो, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ तीन। विकल्प है एक, दो दो, तीन तीन, चार चार, छह। ये प्रश्न आईबी एग्ज़ाम नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, छह। By rule of same two dots dice format one and four से थ्री एंड टू कॉमन तो वन ऑपोजिट होगा सिक्स के। यहाँ हम देख रहे हैं। डाइस प्रारूप एक और चार में बिंदुओं की संख्या तीन और दो कॉमन है, अतः इस स्थिति में निश्चित ही एक बिंदु वाले फलक के विपरीत फलक पर बिंदुओं की संख्या छह होगी। प्रश्न उनतालीस। यहाँ एक ही पासे के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। जब ऊपर के फलक पर बिंदुओं की संख्या चार हो तो निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या कितनी है? पहले प्रारूप में सामने पाँच, ऊपर एक, दाहिनी तरफ़ चार, और दूसरे प्रारूप में सामने दो, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ चार। विकल्प है एक, दो दो, तीन तीन, पाँच, चार, छह। ये प्रश्न एसएससी, बीएसएफ, एसआई एग्ज़ाम दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प दो, तीन। By rule of standardization total of two adjacent surfaces dots equals to not seven therefore total of two opposite surface dots equals to seven. अतः ऊपर के फलक पर बिंदुओं की संख्या चार है तो निश्चित ही निचले फलक पर स्थित बिंदुओं की संख्या तीन होगी। प्रश्न चालीस। यहाँ एक ही पासे के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। इस पासे में पाँच बिंदु वाले फलक के विपरीत फलक पर कितने बिंदु होंगे? पहले प्रारूप में है सामने दो, ऊपर चार, दाहिनी तरफ़ एक। दूसरे प्रारूप में सामने पाँच, ऊपर दो, दाहिनी तरफ़ एक। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन तीन, चार चार। ये प्रश्न एसएससी एलडीसी एग्ज़ाम मई 2001 में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार चार। By rule of same two dots, two and one dots common in both format, five and four opposite in each other. अतः पाँच बिंदु वाले फलक के विपरीत फलक पर स्थित बिंदुओं की संख्या निश्चित रूप से चार होगी। प्रश्न इकतालीस। यहाँ एक ब्लॉक के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। जब इसके निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या दो होगी तो इसके ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या कितनी होगी? पहले प्रारूप में सामने छह, ऊपर चार, दाहिनी तरफ़ तीन। दूसरे प्रारूप में सामने पाँच, ऊपर दो, दाहिनी तरफ़ तीन। विकल्प है एक एक, दो चार, तीन पाँच, चार छह। ये प्रश्न एसएससी एलडीसी एग्ज़ाम मई 2001 में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प दो, चार, by rule of circular motion.
कॉमन डॉट थ्री से रोटेट करने पर हमें टू और फोर एक दूसरे के विपरीत फलकों पर प्राप्त हो रहे हैं। अतः इस स्थिति में यदि निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या दो है तो निश्चित ही ऊपरी फलक पर स्थित बिंदुओं की संख्या चार होगी। पृष्ठ 548 प्रश्न बयालीस। यहाँ एक ही पासा के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। जब निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या तीन है तो ऊपरी फलक पर बिंदुओं की संख्या कितनी होगी? पहले प्रारूप में सामने दो बिंदु, ऊपर पाँच, दाहिनी तरफ़ तीन। दूसरे प्रारूप में सामने चार, ऊपर पाँच, दाहिनी तरफ़ दो। विकल्प है एक, दो दो, तीन तीन, चार चार, छह। ये प्रश्न एसएससी यूडीसी पीटी एग्ज़ाम मई 2002 में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प तीन, चार। By rule of same two dots, five and two dots common in both format, three and four opposite of each other. अतः निचले फलक पर बिंदुओं की संख्या तीन हो तो निश्चित ही ऊपरी फलक पर स्थित बिंदुओं की संख्या चार होगी। प्रश्न तिरालीस। यहाँ एक ही पासा के तीन प्रारूपों को दर्शाया गया है। इस पासा के एक बिंदु वाले फलक के सामने के फलक पर, विपरीत फलक पर बिंदुओं की संख्या कितनी होगी? पहले प्रारूप में सामने तीन डॉट, ऊपर एक, दाहिनी तरफ़ दो। दूसरे प्रारूप में सामने दो, ऊपर एक, दाहिनी तरफ़ पाँच। तीसरे प्रारूप में सामने पाँच, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ दो। विकल्प है एक दो दो तीन तीन चार चार छह। ये प्रश्न एसएससी एलडीसी पीटी एग्ज़ाम मई 2002 में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, छह। By rule of same two dots, dice format two and three से five and two dots common in format two and three, one and six dots opposite of each other. अतः एक बिंदु वाले फलक के विपरीत फलक पर बिंदुओं की संख्या छह होगी। प्रश्न चवालीस। यहाँ एक ही पासा के चार प्रारूपों को दर्शाया गया है। इस पासा के दो बिंदुओं वाले फलक के सामने यानी विपरीत फलक पर कितने बिंदु होंगे? पहले प्रारूप में है सामने तीन, ऊपर दो, दाहिनी तरफ़ पाँच। दूसरे प्रारूप में सामने चार, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ पाँच। तीसरे प्रारूप में सामने एक, ऊपर दो, दाहिनी तरफ़ तीन। चौथे प्रारूप में सामने एक, ऊपर छह, दाहिनी तरफ़ चार। विकल्प है एक एक, दो, चार, तीन, पाँच, चार, छह। सही उत्तर है विकल्प चार, छह। ये प्रश्न एसएससी एलडीसी पीटी एग्ज़ाम मई 2002 में पूछा जा चुका है। By rule of circular motion common dot five से रोटेट करने पर डॉट्स टू एंड सिक्स एक दूसरे के विपरीत हमें मिल रहे हैं। अतः दो बिंदु वाले फलक के विपरीत फलक पर निश्चित ही बिंदुओं की संख्या छह होगी। इसी के साथ टाइप टू के प्रश्न समाप्त। टाइप थ्री निर्देश, दिए गए प्रत्येक प्रश्न में एक ही पासा को एक से अधिक प्रारूपों में दर्शाया गया है, जिनके फलकों पर अलग अलग छह आकृतियाँ या अक्षर या रंगों के नाम अंकित किए गए हैं। प्रत्येक प्रश्न में दिए गए प्रारूपों का ध्यानपूर्वक अध्ययन करके इन पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए।
प्रश्न पैंतालीस। दिए गए आरेख में एक ही ब्लॉक के छह फलकों को हरा, ब्लू, लाल, पीला, नारंगी और सफ़ेद रंगों से इस प्रकार रंगा गया है। पहले प्रारूप में सामने हरा, ऊपर सफ़ेद, दाहिनी तरफ़ ब्लू। दूसरे प्रारूप में सामने लाल, ऊपर नारंगी, दाहिनी तरफ़ पीला। जब ब्लू रंग ऊपर के फलक पर हो तो निचले फलक पर कौन सा रंग होगा? विकल्प है एक लाल, दो सफ़ेद, तीन पीला, चार नारंगी। ये प्रश्न असिस्टेंट ग्रेड एग्ज़ाम उन्नीस सौ तिरानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प एक, लाल। आरेख से बिल्कुल स्पष्ट है कि जब ऊपरी फलक पर ब्लू रंग है तो निचले फलक पर निश्चित ही लाल रंग होगा by arrangement of both format. प्रश्न छियालीस, किसी भी पासा में स्थित कोई निश्चित रंग के निकटवर्ती सतह पर अधिक से अधिक कितने अलग अलग रंग लगाए जा सकते हैं? विकल्प है एक दो दो तीन तीन एक, चार चार। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार चार। किसी भी रंग के निकटवर्ती फलकों पर अधिक से अधिक चार अलग अलग रंग लगाए जा सकते हैं। निर्देश, प्रश्न संख्या सैंतालीस से उनचास, दिए गए एक ही पासा के चार प्रारूप पर आधारित हैं। पहले प्रारूप में सामने डबल सर्कल, ऊपर रेक्टेंगल, दाहिनी तरफ़ सर्कल। दूसरे प्रारूप में सिंगल सर्कल, डबल रेक्टेंगल, दाहिनी तरफ़ इक्वल टू। तीसरे प्रारूप में सामने इक्वल टू, ऊपर सिंगल रेक्टेंगुलर, दाहिनी ओर डाउनवर्ड्स ट्रायंगल और चौथे प्रारूप में सामने ट्रायंगल, ऊपर सिंगल रेक्टेंगल और दाहिनी तरफ़ डबल सर्कल। प्रारूपों का ध्यानपूर्वक अध्ययन करके इन पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये प्रश्न रेलवे एग्ज़ाम उन्नीस सौ तिरानवे में पूछा जा चुका है। प्रश्न सैंतालीस, पासा प्रारूप चार के निचले फलक पर कौन सी आकृति होगी? विकल्प है एक सर्कल, दो डबल सर्कल, तीन ट्रायंगल, चार डबल रेक्टेंगल। सही उत्तर है विकल्प चार, double rectangle. By rule of adjacent figure rectangle के एडजेसेंट होंगे triangle, double circle, circle and equal to और ऑपोजिट में होगी डबल रेक्टेंगल। अतः पासा प्रारूप चार के निचले फलक पर आकृति डबल रेक्टेंगल होगी। प्रश्न अड़तालीस, आकृति इक्वल टू के विपरीत फलक पर कौन सी आकृति होगी? विकल्प है एक सर्कल, दो डबल सर्कल, तीन ट्रायंगल, चार रेक्टेंगल। सही उत्तर है विकल्प दो, double circle. By rule of adjacent figure in adjacent equal to triangle, rectangle, circle and double rectangle, in opposite double circle. अतः आकृति इक्वल टू के विपरीत फलक पर आकृति डबल सर्कल होगी। प्रश्न उनचास, आकृति ट्रायंगल के विपरीत फलक पर कौन सी आकृति होगी? विकल्प है एक सर्कल, दो डबल सर्कल, तीन इक्वल टू, चार डबल रेक्टेंगल। सही उत्तर है विकल्प एक, सर्कल।
By rule of same two figure, dice format one and four से rectangle and double circle common in dice one and four, triangle and circle opposite of each other, अतः आकृति ट्रायंगल के विपरीत फलक पर आकृति सर्कल होगी। प्रश्न पचास। एक घनाकार ब्लॉक जिसके फलकों पर अलग अलग डिज़ाइन किए गए हैं, को अलग अलग कोणों से दर्शाया गया है। रिक्त स्थान पर स्थित डिज़ाइन को ज्ञात करें। इस प्रश्न को कृपया आप अपने अध्यापक या मित्र की मदद से समझें। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प दो। प्रश्न इक्यावन। एक पासा के फलकों पर इंद्रधनुष के रंग व्यवस्थित हैं। पासा के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। इंद्रधनुष का कौन सा रंग इनमें आलेखित नहीं है? पहले प्रारूप में सामने रेड, ऊपर ब्लू, दाहिनी तरफ़ ऑरेंज, दूसरे में सामने ग्रीन, ऊपर इंडिगो, दाहिनी तरफ़ येलो। विकल्प है एक नीला, दो हरा, तीन पीला, चार बैंगनी। ये प्रश्न इनकम टैक्स और सेंट्रल एक्साइज एग्ज़ाम उन्नीस सौ चौरानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, बैंगनी। इंद्रधनुष के रंग विबग्योर में बैंगनी, नीला, ब्लू, पीला, नारंगी और लाल है। यहाँ हम देख रहे हैं दिए गए पासा प्रारूप में रंग वी यानी वॉयलेट या बैंगनी नहीं है। प्रश्न बावन। यहाँ एक पासे के चार प्रारूपों को दर्शाया गया है। इन पर अक्षर लिखे गए हैं। बताएँ कि रिक्त स्थान पर कौन सा अक्षर आएगा। पहले प्रारूप में सामने एम ऊपर डी दाहिनी तरफ़ एस, दूसरे प्रारूप में सामने एम ऊपर एस दाहिनी तरफ़ डब्ल्यू, तीसरे प्रारूप में सामने यू ऊपर वाई दाहिनी तरफ़ डी, चौथे प्रारूप में सामने यू ऊपर डब्ल्यू और दाहिनी तरफ़ का स्थान रिक्त है। विकल्प है एक एस, दो डी, तीन वाई, चार डब्ल्यू। ये प्रश्न इनकम टैक्स और सेंट्रल एक्साइज एग्ज़ाम उन्नीस सौ चौरानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प तीन, Y. By rule of adjacent letter D in adjacent M S Y N U in opposite W, अर्थात डब्ल्यू के ऑपोजिट में डी होगा। साथ ही हम यहाँ देख रहे हैं दिए गए पासा प्रारूप थ्री में डी के एंटी क्लॉक चलने पर उसके निकटवर्ती फलक पर अक्षर वाई मौजूद है। अतः इससे इस बात की पुष्टि होती है कि यदि वाई के ऑपोजिट में डी को रखा जाए तो निश्चित ही प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर अक्षर वाई आएगा। प्रश्न तिरपन। इस प्रश्न को कृपया आप अपने अध्यापक अथवा मित्र की मदद से समझें। प्रश्न चौवन। छह सतहों वाले एक प्रिज्म के पार्श्व सतहों को बैंगनी, वॉयलेट, ब्लू, हरा ग्रीन, पीला येलो, नारंगी ऑरेंज और लाल रेड रंगों से रंगा गया है। दो स्थितियाँ इस प्रकार हैं। पहली स्थिति में वी बाईं तरफ़, जी बीच में और दाहिनी तरफ़ ब्लू, और दूसरे प्रारूप में ऑरेंज बाईं तरफ़, वाई बीच में येलो और दाहिनी तरफ़ ब्लू। पृष्ठ पाँच सौ उनचास।
यदि प्रिज्म को इस प्रकार से रखा जाए तो लाल रंग के निकटवर्ती सतह पर कौन कौन से रंग होंगे? यहाँ प्रिज्म को लिटा दिया गया है। बीच में है आर यानी रेड। विकल्प है एक पीला और नारंगी, दो पीला और ब्लू, तीन बैंगनी और पीला, चार बैंगनी और नारंगी। ये प्रश्न असिस्टेंट ग्रेड एग्ज़ाम उन्नीस सौ चौरानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, नारंगी और बैंगनी। आरेख से बिल्कुल स्पष्ट है कि दिए गए प्रिज्म में लाल रंग के निकटवर्ती सतह पर बैंगनी और नारंगी रंग व्यवस्थित होंगे। प्रश्न पचपन। एक बेलन की दो स्थितियाँ यहाँ बताई गई हैं, जिसमें हरा, ब्लू, पीला, बैंगनी, लाल और नारंगी छह रंगों से रंगा गया है। बताएँ कि बेलन में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सा रंग होगा। यहाँ पर पहला बेलन जो लिटाकर रखा है, उसमें ऊपर हरा, नीचे ब्लू और दाहिनी तरफ़ पीला। दूसरे प्रारूप में बेलन खड़ा किया गया है। वहाँ बाईं तरफ़ क्वेश्चन मार्क है या प्रश्नवाचक चिन्ह, दाहिनी तरफ़ लाल, ऊपर नारंगी। और तीसरे प्रारूप में बेलन को फिर लिटाया गया है, जिसमें ऊपर हरा, नीचे बैंगनी और दाहिनी तरफ़ नारंगी रंग है। विकल्प है एक ब्लू, दो हरा, तीन पीला, चार बैंगनी। ये प्रश्न असिस्टेंट ग्रेड एग्ज़ाम उन्नीस सौ चौरानवे में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, बैंगनी। यहाँ हम देख रहे हैं हरा के एडजेसेंट में ब्लू, पीला, बैंगनी और नारंगी रंग है। इससे बिल्कुल स्पष्ट है कि हरे के विपरीत में लाल होगा, अर्थात प्रारूप दो में लाल के विपरीत में हरा होगा। साथ ही प्रारूप तीन में ये स्पष्ट है कि हरे के दाईं ओर बैंगनी मौजूद है, अतः प्रारूप दो में यदि लाल के विपरीत में हरे को रखा जाए तो निश्चित ही हरे के दाईं ओर, यानी इन एंटी क्लॉक डायरेक्शन, प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर बैंगनी रंग होगा। प्रश्न छप्पन। एक ब्लॉक के छह फलकों को हरा, नीला, लाल, पीला, नारंगी और सफ़ेद रंगों से रंगा गया है। यदि रंग नीला को ऊपरी फलक पर कर दिया जाए तो निचली फलक पर कौन सा रंग होगा? पहले प्रारूप में सामने हरा, ऊपर सफ़ेद, दाहिनी तरफ़ नीला और दूसरे प्रारूप में सामने लाल, ऊपर नारंगी, दाहिनी तरफ़ पीला। विकल्प है एक लाल, दो पीला, तीन सफ़ेद, चार नारंगी। ये प्रश्न असिस्टेंट ग्रेड एग्ज़ाम अप्रैल उन्नीस में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प दो, पीला। दोनों प्रारूपों को एक साथ संयोजित करने पर बिल्कुल स्पष्ट पता चल रहा है कि नीले के विपरीत में पीला है। अतः यदि रंग नीला को ऊपरी फलक पर कर दिया जाए तो निश्चित ही निचले फलक पर पीला रंग होगा। निर्देश, प्रश्न संख्या सत्तावन से उनसठ तक के प्रश्न इस पासे के प्रारूप पर आधारित हैं। पहले प्रारूप में ऊपर डॉट, सामने स्टार, दाहिनी तरफ़ प्लस, दूसरे प्रारूप में सामने प्लस, ऊपर ट्रायंगल, दाहिनी तरफ़ डॉट, तीसरे प्रारूप में सामने डॉट, ऊपर स्क्वायर और दाईं तरफ़ स्टार दिखाया गया है। ये प्रश्न असिस्टेंट ग्रेड एग्ज़ाम अप्रैल उन्नीस में पूछा जा चुका है। प्रश्न सत्तावन।
कालांकित वृत्त के विपरीत फलक पर कौन सी आकृति होगी? विकल्प है एक प्लस, दो मल्टीप्लाई, तीन ट्रायंगल, चार स्क्वायर। सही उत्तर है विकल्प दो, multiply. By rule of adjacent and option, black dot in adjacent square, star, plus triangle in opposite multiply. अतः कालांकित वृत्त के विपरीत फलक पर आकृति मल्टीप्लाई या गुणा होगी। प्रश्न अठावन, जोड़ प्लस के विपरीत फलक पर कौन सी आकृति होगी? विकल्प है एक स्टार, दो ब्लैक सर्कल या डॉट, तीन स्क्वायर, चार ट्रायंगल। सही उत्तर है विकल्प तीन square. By rule of same two figure, प्रारूप वन एंड थ्री से dot and star common in format one and three, plus and square opposite of each other, अतः प्लस के विपरीत फलक पर आकृति स्क्वायर होगी। प्रश्न उनसठ, प्रारूप तीन में वर्ग या स्क्वायर के निचले फलक पर क्या होगा? विकल्प है एक मल्टीप्लाई, दो ट्रायंगल, तीन ब्लैक डॉट, चार प्लस। सही उत्तर है विकल्प चार plus. By rule of same two figures, प्रारूप वन एंड थ्री से dot and star common in format one and three, square and plus opposite of each other, अतः प्रारूप तीन के निचले फलक पर आकृति प्लस होगी। निर्देश प्रश्न संख्या साठ से चौसठ। प्रत्येक प्रश्न में एक पासे पर कुछ अक्षर या अंक लिखे गए हैं और इन्हें तीन प्रारूपों में दर्शाया गया है। इन प्रारूपों का ध्यानपूर्वक अध्ययन करके इन पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये प्रश्न होटल मैनेजमेंट एग्जाम अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे में पूछा जा चुका है। प्रश्न साठ, अक्षर एल के विपरीत फलक पर कौन सा अक्षर है? पहले प्रारूप में सामने एक्स ऊपर एम दाहिनी तरफ ए, दूसरे प्रारूप में सामने एल ऊपर वाला फलक खाली है, दाहिनी तरफ वाई, तीसरे फलक में सामने ए ऊपर वाई दाहिनी तरफ पी। विकल्प है एक ए, दो पी, तीन एम, चार एक्स। सही उत्तर है विकल्प एक A. By rule of adjacent letter A in adjacent X M Y and P in opposite L. यहाँ हम देख रहे हैं अक्षर ए के एडजेसेंट में अक्षर X M Y and P मौजूद है, अतः इस स्थिति में निश्चित ही अक्षर ए के विपरीत फलक पर अक्षर एल होगा, अतः अक्षर एल के विपरीत फलक पर अक्षर ए होगा। प्रश्न इकसठ, अंक चार के विपरीत फलक पर कौन सा अंक है? पहले प्रारूप में सामने तीन ऊपर एक दाहिनी तरफ छह, दूसरे प्रारूप में सामने चार ऊपर वाला फलक खाली है दाहिनी तरफ तीन, तीसरे फलक में सामने दो ऊपर छह दाहिनी तरफ पांच। विकल्प है एक एक, दो दो, तीन पांच, चार छह। सही उत्तर है विकल्प चार छह। By rule of adjacent digit six in adjacent one three two and five in opposite four, अतः अंक चार के विपरीत फलक पर निश्चित ही अंक छह होगा। प्रश्न बासठ, अक्षरों के विपरीत फलक पर कौन सा अक्षर है?
पहले प्रारूप में सामने एन ऊपर पी दाहिनी तरफ़ एल, दूसरे प्रारूप में सामने एम ऊपर ओ दाहिनी तरफ़ स्थान खाली है, तीसरे प्रारूप में सामने एल ऊपर एम दाहिनी तरफ़ क्यू। विकल्प है एक एल, दो एन, तीन पी, चार क्यू। सही उत्तर है विकल्प एक L. By rule of adjacent letter L in adjacent N P M N Q in opposite O अतः अक्षरों के विपरीत फलक पर निश्चित ही अक्षर एल होगा। प्रश्न तिरसठ, अंक तीन के विपरीत फलक पर कौन सा अक्षर या अंक है? पहले प्रारूप में सामने ए ऊपर वन दाहिनी तरफ़ सी, दूसरे प्रारूप में सामने सी ऊपर एट दाहिनी तरफ़ दो, तीसरे फलक में सामने का स्थान रिक्त है ऊपर एक दाहिनी तरफ़ तीन। विकल्प है एक दो दो ए, तीन बी, चार सी। सही उत्तर है विकल्प चार C. By rule of adjacent C in adjacent one A eight and two in opposite three अतः अंक तीन के विपरीत फलक पर निश्चित ही अक्षर सी होगा। प्रश्न चौसठ, अक्षर क्यू के विपरीत फलक पर कौन सा अक्षर है? पहले प्रारूप में सामने टी ऊपर पी दाहिनी तरफ़ आर, दूसरे प्रारूप में सामने यू ऊपर आर दाहिनी तरफ़ एस, तीसरे प्रारूप में सामने रिक्त स्थान है ऊपर यू दाहिनी तरफ़ क्यू। विकल्प है एक पी, दो आर, तीन एस, चार टी। सही उत्तर है विकल्प दो R. By rule of adjacent letter R in adjacent P T U and S in opposite Q, अतः अक्षर क्यू के विपरीत फलक पर निश्चित ही अक्षर आर होगा। प्रश्न पैंसठ, एक पासा के निकटवर्ती फलकों पर घड़ी की सुई की चाल के क्रम में ए, बी, सी और डी लिखा गया है और ई और एफ को क्रमशः ऊपर और नीचे के फलकों पर लिखा गया है। इस पासा के ऊपरी फलक पर जब सी हो तो इसके नीचे के फलक पर कौन सा अक्षर होगा? यहाँ पर जो फलक दिया गया है उसमें ऊपरी फलक पर ई, सामने ए और दाहिनी तरफ़ डी है। विकल्प है एक ए, दो बी, तीन सी, चार ई। सही उत्तर है विकल्प एक ए। प्रश्नानुसार दिए गए पासा में अक्षरों को व्यवस्थित करने पर आरेख से बिल्कुल स्पष्ट है कि यदि ऊपरी फलक पर अक्षर सी को रखा जाए तो निश्चित ही नीचे के फलक पर अक्षर ए होगा। प्रश्न छियासठ, यहाँ एक पासा के चार प्रारूपों को बताया गया है। इस पासा में आकृति ट्रायंगल के ठीक सामने वाले फलक पर कौन सी आकृति होगी? पहले प्रारूप में सामने सर्कल ऊपर प्लस दाहिनी तरफ़ मल्टीप्लाई, दूसरे प्रारूप में सामने मल्टीप्लाई ऊपर माइनस दाहिनी तरफ़ सर्कल, तीसरे प्रारूप में ट्रायंगल सामने ऊपर डिवाइड दाहिनी तरफ़ प्लस और चौथे प्रारूप में सामने प्लस ऊपर डिवाइड और दाहिनी तरफ़ सर्कल है। विकल्प है एक मल्टीप्लाई, दो प्लस, तीन ज़ीरो या सर्कल, चार डिवाइड। ये प्रश्न एसएससी एलडीसी पीटी एग्ज़ाम अक्टूबर 1999 में पूछा जा चुका है।
इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प तीन, ओ या circle. By rule of same two figures dice format three and four से divide and plus common in both format, triangle and O opposite of each other. अतः आकृति ट्रायंगल के ठीक सामने वाले फलक पर आकृति ओ या सर्कल होगी। प्रश्न सड़सठ, यहाँ एक पासे के चार प्रारूपों को दर्शाया गया है। इस पासा में चिन्ह प्लस के सामने कौन सा चिन्ह होगा? पहले प्रारूप में सामने ओ ऊपर डिवाइड दाईं तरफ़ मल्टीप्लाई, दूसरे प्रारूप में सामने मल्टीप्लाई ऊपर माइनस दाहिनी तरफ़ ओ, तीसरे प्रारूप में ट्रायंगल सामने ऊपर डिवाइड दाहिनी तरफ़ प्लस और चौथे प्रारूप में सामने प्लस ऊपर डिवाइड दाहिनी तरफ़ ओ। विकल्प है एक ट्रायंगल, दो मल्टीप्लाई, तीन माइनस चार डिवाइड। ये प्रश्न एसएससी एलडीसी पीटी एग्ज़ाम अक्टूबर 1999 में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प दो, multiply. By rule of same two figure dice format one and four से division and O common in both format plus and multiply opposite of each other, अतः चिन्ह प्लस के सामने चिन्ह मल्टीप्लाई होगा। प्रश्न अड़सठ, यहाँ एक ही पासे के चार प्रारूपों को दर्शाया गया है। पासा के लाल रंग वाले फलक के विपरीत फलक पर कौन सा रंग होगा? पहले प्रारूप में सामने नारंगी ऊपर जामुनी दाहिनी तरफ़ बैंगनी, दूसरे प्रारूप में सामने नारंगी ऊपर बैंगनी दाहिनी तरफ़ लाल, तीसरे प्रारूप में सामने लाल ऊपर हरा दाहिनी तरफ़ नीला, चौथे प्रारूप में सामने हरा ऊपर जामुनी दाईं तरफ़ नीला। विकल्प है एक नीला, दो बैंगनी, तीन नारंगी, चार जामुनी। ये प्रश्न एसएससी एलडीसी पीटी एग्ज़ाम 1999 में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, जामुनी। By rule of same two colours dice format three and four से हरा और नीला कॉमन इन बोथ फॉर्मेट, लाल और जामुनी ऑपोजिट ऑफ़ ईच अदर, अतः रंग लाल के विपरीत फलक पर रंग जामुनी होगा। पृष्ठ 550। प्रश्न उनहत्तर, यहाँ एक ही पासा के चार प्रारूपों को दर्शाया गया है। पासे के पीला रंग वाले फलक के विपरीत फलक पर कौन सा रंग होगा? पहले प्रारूप में सामने नारंगी ऊपर पीला दाईं तरफ़ नीला, दूसरे प्रारूप में सामने बैंगनी ऊपर नारंगी दाईं तरफ़ नीला, तीसरे प्रारूप में सामने लाल ऊपर नीला दाईं तरफ़ पीला, चौथे प्रारूप में सामने गुलाबी ऊपर लाल दाईं तरफ़ पीला। विकल्प है एक लाल, दो नीला, तीन गुलाबी, चार बैंगनी। ये प्रश्न एसएससी एलडीसी पीटी एग्ज़ाम 1999 में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, बैंगनी। By rule of adjacent two colour, पीला इन एडजेसेंट नारंगी, नीला, लाल, गुलाबी इन ऑपोजिट बैंगनी, अतः पीला के विपरीत फलक पर बैंगनी रंग होगा। प्रश्न सत्तर, यहाँ एक ही पासा के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है। जब दिल इन्वर्टेड कॉमा की आकृति ऊपर के फलक पर स्थित हो तो नीचे के फलक पर कौन सी आकृति होगी?
इस प्रश्न को कृपया आप अपने मित्र अथवा अध्यापक की मदद से समझें। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार। निर्देश, प्रश्न संख्या इकहत्तर से चौहत्तर। यहाँ छह अलग अलग पासों को दर्शाया गया है, जिनके ऊपरी फलक पर अंकित अंक को विलुप्त कर दिया गया है। प्रत्येक पासा के दो विपरीत सतहों पर अंकित अंकों का योग सात है। पहले प्रारूप में सामने पाँच, दाहिनी तरफ़ छह, दूसरे प्रारूप में सामने तीन, दाहिनी तरफ़ पाँच, तीसरे प्रारूप में सामने दो, दाईं तरफ़ छह, चौथे प्रारूप में सामने पाँच, दाईं तरफ़ तीन, पाँचवें प्रारूप में सामने छह, दाईं तरफ़ पाँच, छठे प्रारूप में सामने चार, दाईं तरफ़ दो। प्रश्न इकहत्तर। यदि पासा एक, दो और तीन के निचले फलक पर समसंख्याएँ हों तो इनके ऊपरी फलक पर अंकित अंकों का योग कितना होगा? विकल्प है एक चौदह, दो सात, तीन इक्कीस, चार बारह। सही उत्तर है विकल्प दो सात। इस आरेख से बिल्कुल स्पष्ट है कि ऊपरी फलक पर अंकित अंकों का योग three plus one plus three यानी कि सेवन होगा। प्रश्न बहत्तर। यदि पासा एक, दो और तीन के ऊपरी फलक पर समसंख्याएँ हों तो इनमें से दो पासों के ऊपरी फलक पर अंकित अंकों के बीच कितने का अंतर होगा? विकल्प है एक, शून्य, दो, एक, तीन, दो, चार, बारह। सही उत्तर है विकल्प तीन, दो। आरेख के आधार पर ऊपरी फलक पर चार, दो, छह, दो, चार यानी कि दो का अंतर है। प्रश्न तिहत्तर, यदि विषम सांख्यिक मान वाला पासा के निचले फलक पर विषम संख्याएँ हों तो इनके ऊपरी फलक पर अंकित अंकों का योग कितना होगा? विकल्प है एक चार, दो छह, तीन दस, चार बारह। सही उत्तर है विकल्प चार, बारह। आरेख से बिल्कुल स्पष्ट है कि ऊपरी फलक पर अंकित अंकों का योग four plus four plus four equals to twelve होगा। और अंतिम प्रश्न प्रश्न चौहत्तर, यदि समसांख्यिक मान वाले पासा के ऊपरी फलक पर समसंख्याएँ हों तो इनका कुल योग कितना होगा? विकल्प है एक अठारह, दो चौदह, तीन बारह, चार दस। सही उत्तर है विकल्प एक, अठारह। इस आरेख से बिल्कुल स्पष्ट है कि ऊपरी फलक पर अंकित अंकों का योग six plus six plus six यानी कि एटीन होगा। इसी के साथ टाइप तीन के प्रश्न समाप्त। टाइप फोर, निर्देश, प्रश्न पिछहत्तर से उनासी, पासे की गोटी पर आधारित हैं। पासे पर अलग अलग नियमानुसार एक से छह तक की संख्याएँ अंकित की गई हैं, जिसका प्रत्येक प्रश्न में वर्णन किया गया है। ये प्रश्न होटल मैनेजमेंट एग्ज़ाम उन्नीस में पूछा जा चुका है। प्रश्न पिछहत्तर, यदि एक के निकट में दो, चार और छह हैं तो इनमें से कौन सा कथन निश्चित रूप से सत्य है? एक, तीन और पाँच आमने सामने हैं, दो, तीन के निकट में पाँच है, तीन, एक के निकट में तीन है, चार, दो और छह आमने सामने हैं। सही उत्तर है विकल्प दो, तीन के निकट में पाँच है।
यहाँ पर संभावित आरेखों में दिए गए विकल्पों में विकल्प दो, तीन के निकट में पाँच, ये एक कॉमन फैक्टर है। अतः विकल्प दो में दिया गया कथन तीन के निकट में पाँच है, ये निश्चित रूप से सत्य है। प्रश्न छिहत्तर, यदि एक और पाँच आमने सामने हैं और दो और तीन आमने सामने हैं तो विकल्प है एक, चार के निकट में पाँच और छह हैं, दो, छह के निकट में तीन और चार हैं, तीन, दो के निकट में चार और छह हैं, चार चार के निकट में तीन और छह हैं। सही उत्तर है विकल्प तीन, दो के निकट में चार और छह हैं। प्रश्न सतहत्तर, यदि एक के निकट में दो, तीन और पाँच हैं तो निश्चित रूप से इनमें से कौन सा कथन सत्य है? विकल्प है एक एक के निकट में चार है, दो, एक के निकट में छह है, तीन, दो के निकट में पाँच है, चार चार के निकट में छह है। सही उत्तर है विकल्प चार चार के निकट में छह है। प्रश्न अठहत्तर, यदि एक के सामने दो, एक के निकट में तीन और चार हो तो इनमें से कौन सा कथन निश्चित रूप से असत्य है? विकल्प है एक, दो और पाँच आमने सामने हैं, दो, पाँच और छह आमने सामने हैं, तीन तीन और चार आमने सामने हैं, चार चार और पाँच आमने सामने हैं। सही उत्तर है विकल्प एक, दो और पाँच आमने सामने हैं। और अंतिम प्रश्न प्रश्न उनासी, यदि दो के सामने तीन और दो के निकट में चार और छह हो तो इनमें से कौन सा कथन निश्चित रूप से सत्य है? विकल्प है एक एक के निकट में दो और तीन है, दो, चार के निकट में दो और छह हैं, तीन, चार और छह आमने सामने हैं, चार, एक और पाँच आमने सामने हैं। सही उत्तर है विकल्प एक एक के निकट में दो और तीन है। इसी के साथ चैप्टर 28 डाइस या पासा समाप्त। परफेक्ट वर्बल रीजनिंग खंड दो समाप्त। ये पुस्तक राष्ट्रीय दृष्टिबाधितार्थ संस्थान के बोलता पुस्तकालय के ध्वनियांकन एकांश द्वारा ध्वनियांकित की गई।